नमस्कार दोस्तों, मैं vitul sharma आप सभी का studyiq के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। भाई आज जो हम डिस्कशन करने जा रहे हैं सेट नंबर 41 UPSI की जो हमारी सीरीज चल रही है उसका सेट नंबर 41 आज हम डिस्कस करेंगे। तो भाई अच्छे क्वेश्चन है, क्वेश्चंस को बड़े ध्यान से समझना, सीखना और आप लोग जहां गलती करते हैं उन गलतियों को सुधारने की कोशिश भी करना। भाई किस टाइप के क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम आती है वो चीज़ें पहले समझो, क्यों प्रॉब्लम आ रही है, कंसेप्ट वीक है या कोई और प्रॉब्लम है, तो उस चीज़ को समझना है और गलती को ख़त्म करना है भाई कि ये गलती दोबारा ना हो। क्लियर? तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। भाई सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए ज़रा, ये तीन माध्यम है जहां पर आप लोग मुझसे जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक और टेलीग्राम पर। ये तीन माध्यम है जहां पर आप लोग मुझसे जुड़ सकते हैं और इसी टेलीग्राम अकाउंट पर जितने भी लेक्चर्स हैं उन सभी की पीडीएफ भी यहीं पर मिल जाएगी, साथ में वीडियोस के लिंक भी यहीं पर मिल जाएंगे। क्लियर है? तो आप लोग यहाँ ज्वाइन जरूर कर ले भाई, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन देखो, पढ़ो भाई क्या लिखा है। पहला क्वेश्चन ये लिखा है, the diameter of a circle is AB। भाई मान लेते हैं ये हमारा एक सर्कल है, ठीक है, जिसका डायमीटर AB है, ये AB है, AB क्या है, इसका डायमीटर है। And C is a point on its circumference. C जो है इसकी सर्कमफेरेंस पर कोई पॉइंट है, मान लेते हैं C ये एक पॉइंट है, इसकी सर्कमफेरेंस पर ये पॉइंट है C। AC and BC are two chord. AC और BC क्या है, दो कॉर्ड हैं। AC equal to 7 centimetre, AC 7 centimetre की है। एंड उसने क्या कहा, radius of the circle is 12.5। Radius of the circle, circle की जो रेडियस है वो कितनी है, 12.5 है। ये वाला पार्ट 12.5 है तो ये 12.5 है, तो पूरा कितना हो जाएगा? आप कहेंगे सर पूरी तो 25 हो जाएगी, पूरी कितनी हो जाएगी 25। भाई रेडियस 12.5 है तो पूरी कितनी हो जाएगी, 25 हो जाएगी। तो आपसे पूछा है find the length of BC, BC की लेंथ कितनी होगी। अब आप सबके सब ये बताइए भाई, ये जो ट्रायंगल होगा ये किस तरह का ट्रायंगल होगा? ये जो ट्रायंगल होगा हमेशा राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा। आपको अब राइट एंगल ट्रायंगल कैसे बना याद होगी एक प्रॉपर्टी, सेमी सर्कल में जो एंगल होते हैं हमेशा 90 के राइट एंगल होते हैं भाई। सेमी सर्कल में भाई, सेमी सर्कल का मीनिंग है हाफ सर्कल। अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है भाई, याद है ना कुछ ऐसी प्रॉपर्टी, अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है। ये अर्धवृत्त है, ये इसमें जो एंगल बनेंगे हमेशा वो क्या होंगे, राइट एंगल होंगे। ये देखिए, ये वाला जो एंगल होगा वो राइट एंगल होगा, ठीक है। It means ये वाला 90 का होगा। और जब ये 90 हो गया तो सभी को समझ में आ गया ये राइट एंगल ट्रायंगल है। और राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनस हो गया हमारा 25, ये है 7, तो पाइथागोरन ट्रिपलेट से 7 24 25, तो ये वाली जो साइड होगी वो कितने की होगी, 24 सेंटीमीटर की होगी ना, क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल है। और पाइथागोरन ट्रिपलेट भाई 7 24 25, 25 क्या है, हाइपोटेनस हो गया, ये 7 है तो ये कितना है, 24 है। तो करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा, 24 जो होगा वो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, 24 सेंटीमीटर इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्या ये बात क्लियर है, सभी को समझ में आती है? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या कहते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कहता है। हाँ, उसने कहा a trader doubles the initial selling price of an article. उसने कहा एक ट्रेडर है, उसका जो इनिशियल सेलिंग प्राइस है उसको उसने क्या किया, double. If the initial profit is 20%, यदि शुरुआत में जो प्रॉफिट है वो 20% है, then what will be the new profit percent, जो नई प्रॉफिट परसेंटेज है after doubling the selling price. यदि सेलिंग प्राइस को डबल कर दें तो नई प्रॉफिट की परसेंटेज क्या होगी, ये आपको बताना है। अब आप एक बात सोचिए, सीपी एसपी जो इनिशियल वाला है, मान लेते हैं ये 100 है तो ये कितना होगा, 120 हो जाएगा। ये 100 है तो ये क्या होगा, 120 हो जाएगा। क्या ये बात समझ में आती है? भाई शुरुआत में 20% का प्रॉफिट है, लेकिन उसने कहा यदि मैं इसको डबल कर दूं, इसको डबल कर देंगे तो सेलिंग प्राइस को डबल किया, प्रॉफिट को डबल नहीं। उसने कहा, इसने कहा if the trader doubles the initial selling price, selling price को डबल किया। अरे भाई सेलिंग प्राइस को डबल करेंगे तो 120 का डबल कितना होता है, 240। ये हुआ। अब बताइए भी प्रॉफिट कितने का होगा। अब आपको प्रॉफिट पता है भाई कितने का होगा, 140 रुपए का क्या होगा, प्रॉफिट होगा। क्या होगा भाई, 140 का क्या होगा, प्रॉफिट होगा। और आपसे पूछा है प्रॉफिट की परसेंटेज, तो प्रॉफिट परसेंटेज कितनी होगी, प्रॉफिट परसेंटेज होगा प्रॉफिट अपॉन में सीपी इंटू 100। प्रॉफिट है हमारा 140 अपॉन में सीपी कितना है, 100 इंटू 100। तो यहाँ से कितना भी 140% का क्या होगा, प्रॉफिट होगा। 140% का क्या होगा, प्रॉफिट होगा। गुड मॉर्निंग भाई। क्लियर है, चलें आगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है अगला। इसने कहा a farmer bought two goats, भाई एक किसान है उसने दो बकरी खरीदी, ठीक है ना, at the same price of 4500। It means दोनों का कॉस्ट प्राइस कितना है, 4500 है। पहले का भी 4500 है तो दूसरे का भी क्या होगा, 4500। तो पहले का भी सीपी, पहली गोट का भी सीपी 4500 है, दूसरे का भी 4500 है।
At a same price of rupees 4500 for rupees 4500, ठीक है ना। अब इसने कहा he sold both of them for a neither gain और नो लॉस। उसने दोनों को बेचा, ना प्रॉफिट ना लॉस में बेचा। ओवरऑल उसे ना तो प्रॉफिट हुआ ना ही लॉस हुआ। If he sold one goat at 27 profit, तो यहां पर उसने 27 प्रॉफिट 7% का प्रॉफिट लिया। तो आपसे पूछा he sold the other goat at a loss of, तो दूसरी को कितने परसेंट के लॉस पर बेचा होगा। तो बातों को समझने की कोशिश करना क्या कि भाई जब कॉस्ट प्राइस सेम है और overall no profit no loss है, तो इसका मीनिंग ये हुआ कि जब कॉस्ट प्राइस सेम है, एक पर प्रॉफिट है तो दूसरे पर लॉस होगा, क्योंकि ओवरऑल नील है, और जितना प्रॉफिट पहले पर है तो यदि हम उतना ही लॉस कर देंगे तो ओवरऑल नील हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जितने रुपए इधर बढ़ेंगे तो उतने ही कम हो जाएंगे, क्योंकि कॉस्ट प्राइस सेम था। कॉस्ट प्राइस उसने क्या बोला था, सेम है, दोनों का कॉस्ट प्राइस सेम है, सेलिंग प्राइस सेम नहीं कहा, कॉस्ट प्राइस सेम कहा है। तो आपसे पूछा है कि दूसरे पर कितने परसेंट का लॉस होगा, तो सिंपल सी बात है 27% का क्या होगा, लॉस हो जाएगा। देखो एक छोटी सी बात समझो, ध्यान से समझना। यदि मैं दोनों का कॉस्ट प्राइस 100-100 रुपये मानता हूँ, 100 रुपये पहले का, 100 रुपये दूसरे का, ठीक है ना, बात समझ में आती है। 100 रुपये पहले का, 100 रुपये दूसरे का, दोनों का कॉस्ट प्राइस क्या है, सेम है। इसमें यदि हम कहते हैं भाई 27% का प्रॉफिट हुआ तो 127, तो इसका मीनिंग इधर क्या करेंगे, 27 का क्या करना होगा, लॉस करना होगा। 27 रुपए का लॉस करेंगे, क्योंकि इधर 27 रुपए बढ़े तो इधर 27 रुपए कम करने होंगे, तभी तो ओवरऑल नील होगा। तो इसका मीनिंग ये कितना, ये हो जाएगा हमारा 73 का। तो इनको जोड़ोगे तो तब भी 200 आ रहा है, कॉस्ट प्राइस को जोड़ोगे तो तब भी 200 आ रहा है, ओवरऑल प्रॉफिट लॉस क्या है, नील है। तो इसका मीनिंग ये हुआ कि दूसरे को हमें 27% के लॉस पर बेचना होगा, क्योंकि कॉस्ट प्राइस क्या था, सेम था। यदि सेलिंग प्राइस सेम होता तो थोड़ा डिफरेंट वे हो जाता, फिर हमें 127% और उस तरह से चलना पड़ता, तो तब दूसरा तरीका होता। लेकिन यहाँ कॉस्ट प्राइस की बात कर रहा है, तो जितना इधर प्रॉफिट लिया तो दूसरे पर उतना ही रुपए का हम लॉस कर लेंगे। ठीक है, चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट देखिए। हाँ, अब उसने कहा 125 लीटर मिक्सचर है मिल्क और वाटर का, जिसमें 25% क्या है, वाटर है। तो मिल्क और वाटर की यदि हम बात करें तो जब 25% वाटर है तो 75% क्या है, मिल्क है। तो 75% मिल्क है, 25% वाटर है, तो रेशो क्या हुआ, 3:1 का रेशो हुआ। 75-25, तो क्या रेशो हुआ, 3:1 का रेशो हुआ। अब उसने कहा what amount should of water should be added, कितनी अमाउंट हम ऐड करें वाटर की, कितनी अमाउंट हम ऐड करें to the mixture so that water contain content becomes 30%। भाई जो अब जो वाटर जो है वो कितना हो जाए 30%, तो 30% यदि वाटर है तो 70% मिल्क है, तो ये 3 और 7 का रेशो हो गया। अब आप एक बात बताओ, ऐड क्या किया आपने? ऐड किया वाटर, मिल्क तो ऐड नहीं किया, तो इसका मिल्क मीनिंग मिल्क दोनों जगह बराबर होगा, और यहां पर बराबर मिल्क यहां नहीं है तो बराबर कर देते हैं, तो ऊपर 7 से और नीचे किससे भाई 3 से, ऐसा कुछ कर लिया भाई, ऊपर 7 से नीचे 3 से। अब यहां से 7 से किया तो टोटल 7 और 3 कितना भाई, 7 21, ये 21 और ये 7, तो टोटल हो गया भाई हमारा 28। ठीक है, यहां से देखें तो 21 और ये 9, तो टोटल हो गया 30। ठीक है, अब आप एक बात सोचो, वहां पर टोटल मिक्सचर कितना था? टोटल था हमारे पास कितना 125, और यहाँ रेशो के हिसाब से कितना है 28, तो 28 यूनिट किसके बराबर है 125 के, तो एक यूनिट किसके बराबर होगी 125 अपॉन में कितना भाई 28 होगा। अब हमें क्या करना था, वाटर की बात करते हैं। वाटर हो गया 7 से 9, कितना ऐड हो गया भाई 2 लीटर, लेकिन यहाँ पर भी कितना है 2, तो 2 से यदि हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 की वैल्यू, क्योंकि कितना हमने पानी ऐड किया तो यही तो पूछना चाहता है, तो 125 इंटू 2 अपॉन में कितना भाई 28, 2 से कितना भाई 14 टाइम्स, तो 14 से 8.92 लीटर के करीब आ जाएगा। ठीक है ना, तो करेक्ट आंसर is 8.92। भाई सेशन को लाइक और शेयर भी कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो है। <coughs> तो कितना ऐड किया भाई हमने 8.92। समझ में आया तरीका? देखो पहले हमने मिल्क और वाटर का रेशो देखा, बाद में कितना है वो देखा, लेकिन ऐड जब हम कर रहे थे वाटर तो मिल्क तो ऐड नहीं किया, तो मिल्क को हमने क्या किया बराबर कर लिया, और मिल्क बराबर किया तो जैसे ही देखा शुरुआत में टोटल मिक्सचर है 28, लेकिन एक्चुअल में कितना है 125, तो 28 किसके बराबर 125 के, तो एक यूनिट 125/28। लेकिन हमें फाइंड क्या करना है कि कितना वाटर हमने ऐड करना है, तो वाटर देखो 7 से कितना हो गया 9, तो कितना भाई 2 लीटर, तो इंटू 2, तो इसमें इंटू 2 किया तो 9.82, सॉरी 8.92। क्लियर? तो option number 1 is the correct answer. Good morning, good morning भाई। <coughs> चलिए अगला आ जाइए, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। हाँ, इसने कहा down stream speed of a motor boat is 56, तो डाउन स्ट्रीम कितनी है अभी, वो है हमारी 56 kilometre per hour, and up stream कितनी है अभी 40 किलोमीटर पर आवर।
ठीक है। Find the speed of motor boat in still water. Still water में मोटर बोट की स्पीड क्या होगी and that of current respectively. भाई इसका मीनिंग मोटर बोट की स्पीड और साथ में पानी की स्पीड। याद है मैंने अभी कुछ दिन पहले ये टॉपिक भी कराया था। <coughs> तो मोटर बोट की स्पीड यदि मुझे निकालनी है इन स्टिल वाटर तो कैसे निकालेंगे? दोनों को ऐड डिवाइडेड बाई 2, तो 56 प्लस 40 डिवाइडेड बाई 2, तो 96 बाई 2, और 96 बाई 2 क्या मीनिंग हो गया भाई हमारा 48। क्लियर है। और यदि वाटर की यदि मुझे स्पीड निकालनी है तो कितना होगा, तो 56 माइनस 40 डिवाइडेड बाई 2, तो कितना आ गया भाई 16 बाई 2, और 16 बाई 2 का मीनिंग हुआ हमारा कितना भाई 8 किलोमीटर पर आवर। तो कहने का मीनिंग ये है कि मोटर बोट की स्पीड यदि मुझे निकालनी है इन स्टिल वाटर <coughs> तो हमें दोनों को ऐड डिवाइडेड बाई 2, और यदि वाटर की स्पीड निकालनी है तो दोनों को सब्ट्रैक्ट डिवाइडेड बाई 2। तो ऑप्शन नंबर कौन सा आ गया भाई, फोर्थ आ गया भाई। तो ये क्वेश्चन इस तरह के क्वेश्चन ऐसे हैं कि भाई आप वर्बली भी कर सकते हैं, हाँ ठीक है ना, आप वर्बली भी कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट क्या कहता है <clears throat> अगला देखिए, देखो इसने क्या कहा, find the smallest number which when divided by 14 leaves remainder 4। 24 से डिवाइड किया तो 14, 34 से डिवाइड किया तो 24। कुछ क्वेश्चन समझ में आया क्या कहना चाहता है? उसने कहा फाइंड the least number, मान लो वो लीस्ट नंबर है n, उसको जब मैं 14 से डिवाइड करता हूं तो रिमाइंडर आता है भाई 4। यहां से उसी नंबर को यदि मैं 24 से डिवाइड करता हूं, 24 से डिवाइड करता हूं तो रिमाइंडर आता है भाई 14, और यदि मैं उसी नंबर को 34 से डिवाइड करता हूं तो रिमाइंडर आता है कितना भाई 24। क्या ये बातें समझ में आती हैं? क्लियर है? अब आप एक बात सोचिए, यहां पर हो क्या रहा है कि डिफरेंस सेम है। एक चीज देखिए, डिवाइजर और रिमाइंडर का डिफरेंस सेम है, हर जगह कितना है 10, यहां पर भी कितना है 10 और यहां पर भी कितना है 10। तो ऐसे केस में क्या करना होगा, जो भी इन नंबर्स का एलसीएम है जिनसे हम डिवाइड कर रहे हैं, जो भी एलसीएम है, एलसीएम वो नंबर होगा जो इनसे पूरा पूरा डिवाइड होगा, लेकिन हर बार रिमाइंडर अलग अलग है। लेकिन आपने एक बात नोट की कि डिवाइजर और रिमाइंडर का डिफरेंस सेम है, तो जो भी डिफरेंस है उसको सब्ट्रैक्ट कर दिया करते हैं। तो भाई इनका एलसीएम निकाल लें, LCM of 14, 24 and 34, यही है ना। इसको ब्रेक करेंगे 7 2 सा, हाँ, अब यहां से 8 3 24, तो 2 की पावर 3 इंटू 3, यहां से 17 दूनी 34, 17 इंटू कितना भाई 2। अब एलसीएम जो बन के आएगा वो आ जाएगा इनका कितना भाई 7 इंटू 2 की पावर 3 इंटू 3 और इंटू 17, ऐसा कुछ आएगा भी। हाँ, ये बात समझ में आती है, इतना कुछ आ जाएगा। अब देखो यहाँ से, अब इसको और भी हम और कैसे लिख लेते हैं, इसको मल्टीप्लाई करने के लिए हम थोड़ा आसान बना लेते हैं। देखो कैसे, 8 से 8 या 24, ठीक है, 24 पंजे 120, 144 और भाई 144 और 24 168, 168 इंटू कितना भी 17। तो 17 से यदि मैं मल्टीप्लाई करूंगा, 17 136, 6 13 17, 17 छिक्का 102, 13 115, 5 और फिर आगे भी 11, फिर 17 एकम 17 और 11 28, इतना आ गया। 2856 इनका एलसीएम आया। और लेकिन 2856 वो लीस्ट नंबर है जो इनसे पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। 2856 ये पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। लेकिन भाई हमें क्या चाहिए कि हमें रिमाइंडर हर बार अलग अलग दिए हैं, तो हमेशा ये देखो ये चीज़ कांस्टेंट देगा। क्या डिवाइजर का और जो रिमाइंडर है उनका जो डिफरेंस है वो हमेशा कांस्टेंट देगा, इक्वल देगा। तो 10 10 10, तो -10 कर दो, इसमें से -10 करेंगे तो रिक्वायर्ड जो नंबर है वो क्या होगा 2846। 2846 जो होगा वो हमारा रिक्वायर्ड नंबर होगा। तो correct answer is 2846 is the correct answer. तो ये बात सभी को, मैं मानता हूँ सभी को समझ में आ गई होगी, क्लियर है, समझ में आ गया। हमने क्या किया, पहले एलसीएम ले लिया, जो भी एलसीएम आया एलसीएम इनसे पूरा पूरा डिवाइड होगा, लेकिन सभी का रिमाइंडर अलग अलग था तो डिवाइजर और रिमाइंडर का डिफरेंस देखा तो सबका 10 10 है, तो -10 हमने कर दिया, तो 2846 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब देखो इसने कहा in what ratio should the two varieties of rice price at the rate 40 rupees per kg and 60 rupees per kg respectively be mixed together so that when the resulting mixture is sold at the rate of 50 rupees per kg it fetch the profit of कितना भी 11.11% का प्रॉफिट हो। अब देखो दो वैरायटी है, एक वैरायटी का रेट क्या है भाई 40 है रुपए किलो, दूसरी वैरायटी का है 60 रुपए किलो। लेकिन भाई अब आपने क्या किया, उनको मिक्स किया, किस रेशो में मिक्स करें जिससे कि मिक्सचर को हम क्या कर रहे हैं यहां पर बेच रहे हैं, बेच रहे हैं कितने भाई, बेच कितने में रहे हैं भाई 50 रुपीज में। यदि हम 50 रुपीज में बेचते हैं तो प्रॉफिट हो रहा है, कितने का प्रॉफिट हो रहा है भाई, प्रॉफिट हो रहा है हमारा 11.11% का, 11.11% का हमें क्या हो रहा है भाई, प्रॉफिट हो रहा है। तो 11.11% का मीनिंग ये हुआ 1/9, ये तो फ्रैक्शन बनेगा, <clears throat> ये तो बनता है भाई। हाँ, क्योंकि 100 को 9 से डिवाइड करोगे तो 11 पॉइंट वही बनता जाएगा, ठीक है ना, 11 1/9 तो 1/9, ठीक है, ये आ गया भाई 1/9। तो 1/9 क्या बता रहा है कि 9 रुपीज़ यदि कॉस्ट प्राइस है, ठीक है, 9 रुपीज़ यदि कॉस्ट प्राइस है तो एक का प्रॉफिट, तो सेलिंग प्राइस कितना हुआ 10, और वहाँ सेलिंग प्राइस कितना है 50, तो 10 यूनिट किसके बराबर है 50 के, तो 5 गुना हो रहा है, तो यहाँ से कॉस्ट प्राइस है 9, 9 का 5 टाइम्स कितना हो जाएगा भाई, वो कितना हो जाएगा हमारे पास, 9 का 5 टाइम कितना हो जाएगा हमारे पास 45। तो इसका मीनिंग ये हुआ उसका जो कॉस्ट प्राइस है वो कितना है भाई 45 हो गया। क्या हुआ भाई 45। ये बात सभी को समझ में आती है, दोबारा मैं बता रहा हूँ भाई। देखो 11.11% का प्रॉफिट है, इतने का प्रॉफिट पर यदि हम बेचते हैं तो कितने का बेच रहे हैं, 50 रुपए का, तो 50 रुपए यहाँ क्या है सेलिंग प्राइस है। तो हमें क्या निकालना होगा उसका कॉस्ट प्राइस, क्योंकि ये भी कॉस्ट प्राइस है। अब वो कॉस्ट प्राइस निकालने का तरीका क्या है कि प्रॉफिट की परसेंटेज देखा तो उसका फ्रैक्शन देखा 1/9, 1/9 ये बता रहा है कि यदि 9 रुपये कॉस्ट प्राइस है तो एक का प्रॉफिट तो 10 रुपये क्या हुआ सेलिंग प्राइस, और वहाँ पर कितना है अभी 50, तो 10 किसके बराबर है 50 के, तो 5 गुना हो रहा है, तो कॉस्ट प्राइस कितना है 9, 9 का 5 गुना कितना भाई 45, तो 45 रुपये उसका क्या आ गया भाई हमारा कॉस्ट प्राइस आ गया। अब यहाँ से बस एलिगेशन लगा दो, इसमें से इसको माइनस किया तो कितना आ गया भाई 15, और इसमें से इसको माइनस किया तो कितना आ गया भाई 5, तो रेशो कितना आ गया भाई 3:1 का रेशो होगा। तो इसका मीनिंग यदि हम इनको 3:1 के रेशो में मिक्स करेंगे तो तब हमें कितना भी 3:1 के रेशो में मिक्स करते हैं तो तब हमें क्या मिल जाएगा अभी प्रॉफिट मिलेगा, और 50 रुपये में बेचने पर प्रॉफिट मिलेगा कितना 11.11% का हमें प्रॉफिट मिल जाएगा। प्रतीक, शिल्पा, आरती, विक्की, नम्रता बिल्कुल सही है, बहुत ही अच्छे, वेरी गुड, ये बिल्कुल सही आंसर दिया भैया आप लोगों ने, ठीक है। चलिए आगे देखिए, सेशन को लाइक और शेयर भी कर लो। चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन ये है कि इनमें से कौन सा ऐसा नंबर है जो 12 से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। आपसे ये पूछा गया है कि इन चार में से, ये जो चार ऑप्शन आपके सामने है, इन चारों में से कौन सा ऐसा नंबर है जो 12 से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। अब एक बात बताइए, 12 का डिविजिबिलिटी रूल क्या होगा? जो नंबर 4 से एंड 3 से दोनों से डिवाइड हो जाएगा वो 12 से भी हो जाएगा, 4 एंड 3 बोथ। अब देखो पहली चीज वही देख लेते हैं, 3 से डिवाइड होने वाला कौन कौन सा है। 3 से डिवाइड ये हो रहा है, ठीक है, लेकिन ये 4 से नहीं हो रहा, क्योंकि 4 का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है, लास्ट के 2 डिजिट 4 से डिवाइड होनी चाहिए, तो पहला तो हो नहीं रहा है। दूसरे की तरफ चले तो ये नंबर भी 3 से तो हो रहा है लेकिन 4 से ये भी नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि 62 4 से नहीं होता, तो इसको भी हटा दो। इसकी बात करते हैं तो ये नंबर नंबर 4 से तो हो रहा है भाई, 4 के टेबल में 28 आता है, लेकिन 3 से नहीं हो रहा है, तो 3 से नहीं हो रहा है, इसको हटा दो। अब बचा ये वाला, तो यदि हम देखें तो सिंपल सी बात है, वैसे तो आंसर यही हो जाएगा। अब 3 से डिवाइड होता है, बिल्कुल होता है, क्योंकि डिजिट का सम 3 से डिवाइड होना चाहिए तभी वो डिजिट का डिवाइड होगा, 3 से डिवाइड होगा। और यदि हम 4 की बात करते हैं तो ये 4 से भी पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, तो option number 4 is the correct answer. तो 192 ये पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। क्लियर है? किसी को डाउट तो नहीं है भाई? समझ में आया? चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या कहता है। हाँ, अब उसने कहा Aditya has got coins of 10 पैसे एंड 20 पैसे। भाई आदित्य के पास 10 पैसे के और 20 पैसे के कॉइन है, ठीक है ना। If he has a total number of 50 coins, उसके पास टोटल 50 कॉइन्स है, टोटल कितने कॉइन्स है? 50, and their value is 6 rupees, उसकी जो वैल्यू है वो 6 है। भाई जो 50 सिक्के हैं, 50 सिक्के से जो रुपए बन रहे हैं वो 6 रुपए हैं। तो आपसे पूछा है what is the total number of 20 पैसे कॉइन्स विद हिम, तो उसके पास 20 पैसे के कितने कॉइन्स हैं, कितने सिक्के हैं, ये आपको बताना है। अब सुनो भाई, ध्यान से सुनना, हम क्या करते हैं, एक बात बताओ, चलो उसके पास टोटल सिक्के कितने थे? आप कहेंगे सर 50 सिक्के हैं उसके पास। अब छोटी सी एक बात सुनना मेरी, मैं यदि ये कहता हूं कि सारे के सारे सिक्के 10 पैसे के हैं, मान लिया कि उसके पास जितने भी सिक्के हैं ना, 50 के 50 सिक्के 10 पैसे के हैं, तो जब सारे के सारे 10 पैसे के सिक्के हैं, 50 के 50, तो कितने पैसे हुए भी? आप कहेंगे सर एक सिक्के में 10 पैसे हैं तो 50 सिक्के हैं तो 500 पैसे, और 500 पैसे का मीनिंग हुआ 5 रुपए। तो उसके पास कितने रुपए होने चाहिए थे? 5 रुपए होने चाहिए थे। यदि सारे के सारे सिक्के 10 पैसे के होते तो उसके पास कितने होने चाहिए थे भाई? 500 रुपए, 5 रुपए होने चाहिए थे। क्लियर है? अब लेकिन यदि मैं ये कहता हूं कि यदि सारे के सारे सिक्के 20 पैसे के होते तो कितने रुपए बनते? आप कहेंगे सर सारे के सारे सिक्के 50 के 50 सिक्के 20 पैसे के होंगे तो कितना भाई? 1000 पैसे, 1000 पैसे का मीनिंग हुआ 10 रुपए, तो तब बनते हमारे पास 10 रुपए होते ना। लेकिन ना तो उसके पास 5 रुपए हैं ना 10 रुपए, उसके पास है कितने भाई? 6 रुपए हैं। उसके पास कितने हैं भाई? 6 रुपए। तो अब हम क्या लगा देंगे भाई? एलिगेशन लगा देंगे। एलिगेशन लगाइए, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो कितना आगे भाई? 4, इसमें से इसको माइनस किया तो 1, तो 4 और 1 की रेशो में, इसका मीनिंग नंबर ऑफ कॉइन्स 10 पैसे और 20 पैसे के जो सिक्के हैं वो किस अनुपात में है? 4 और 1 के अनुपात में है। अब लेकिन हमें कौन से बताने थे, 20 पैसे या 10 पैसे के? तो उसने पूछा है what is the total number of 20 पैसे कॉइन्स विद हिम, तो उसके पास 20 पैसे के कितने सिक्के हैं? तो भाई 50 सिक्के थे, 50 को 4 और 1 की रेशो में बांटेंगे तो 40 और 10 हो जाएगा, 40 और 10, तो 20 पैसे के तो हमारे पास 10 ही हैं क्योंकि 20 पैसे वाले इधर थे, तो 20 पैसे के कितने सिक्के हैं भाई हमारे पास? 10 सिक्के हैं।
20 पैसे के कितने सिक्के हैं भाई? 10 सिक्के हैं भाई हमारे पास, 20 पैसे के 10 सिक्के हैं। ठीक है, ये बात बताइए, ये बात क्लियर है हाँ या ना? भाई आपसे 20 पैसे के पूछे हैं ना कि 10 पैसे के। 10 पैसे के 40 हैं, 20 पैसे के 10 हैं। ठीक है, सभी आंसर 40 40 दे रहे हैं भाई, ये कैसे भाई? क्वेश्चन पढ़ लिया करें। देखो क्वेश्चन आपने किया भी, क्वेश्चन को ध्यान से नहीं पढ़ा, फिर आंसर गलत दे के बैठ गए। इसी तरह तो गलतियां होती हैं पेपर में, जो गलतियां होती हैं वो इसी तरह होती हैं। ऐसा नहीं कि आपसे क्वेश्चन नहीं आता था, आता था, आपने किया भी है, सही भी किया है, लेकिन आंसर देने में आपने गड़बड़ कर दी तो वो सारी गड़बड़ हो जाएगी। तो ऐसा नहीं, आप लोग ध्यान से पढ़ लिया करें कि लास्ट में जो क्वेश्चन है वो क्या पूछना चाहता है, 10 पैसे के या 20 पैसे के। 20 पैसे के हैं तो 10 सिक्के हो जाएंगे, यहाँ 10 पैसे होते तो 40 आपका आंसर ठीक होता है। चलो आगे देखो, अगला देखो, उसने कहा the ratio of two number is 2:3। दो संख्याओं का अनुपात कितना है? 2:3 है। उनका HCF कितना है भाई? 15 है, तो बताइए उनका LCM कितना होगा। अब आप एक बात सोचिए कि दो नंबर हैं, उनका रेशो है 2:3, तो हम मान लेते हैं एक नंबर है 2x तो दूसरा 3x होगा। एक 2x है तो दूसरा क्या होगा? 3x होगा। हाँ या ना? एक 2x तो दूसरा क्या भाई? 3x होगा। क्या हुआ भाई विक्की, पिछले क्वेश्चन में क्या दिक्कत है? उसमें तो कुछ दिक्कत ही नहीं थी भाई। हाँ, इनका HCF यदि हम देखें, LCM, चलो पहले LCM देखें तो LCM आ जाएगा 2 × 3 × x आएगा, और यदि HCF देखें तो HCF आता है इसके अकॉर्डिंग x आता है, लेकिन वहां HCF उसने कितना दिया अभी? 15। x की वैल्यू कितनी दी है अभी? 15 दी है, तो यहाँ पर डायरेक्ट 15 पुट कर दो, 2 × 3 × कितना भाई? 15, 15 या 45 दूनी 90, तो इनका जो LCM होगा वो कितना आ जाएगा भाई? 90। तो 90 जो होगा वो इसका LCM हो जाएगा। बिल्कुल आसान सी चीज़ है, कुछ भी मुश्किल नहीं था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। हाँ भाई देखो, ये 220 नहीं है, 222 है भाई, इसको सही कर लेना। ये कितना है भाई? 222 है, इसको सही कर लो। 222 है ये। हाँ ठीक है, चलो करो भाई इसको सॉल्व करें भाई। इसने कहा कुछ छूटा है क्या भाई? हाँ, 5/8, 4/9, कुछ ना कुछ मुझे लग रहा है इसमें, कुछ लग रहा है भाई, कुछ ना कुछ तो छूटा है। हाँ, कुछ ना कुछ लग रहा है, क्योंकि भाई चलो देखते हैं भाई, देखते हैं क्या आता है।
चलिए देखते हैं अभी। यदि मैंने 222 कर दिया इंटू उसका भाई 4/9, उसका 5/8, इसको सोल्व करें तो 4 से 2 बार, 2 से कितनी बार भाई 3 बार, सॉरी 111 बार, 500 कुछ आ गया, 555 और डिवाइडेड बाई 9, 9 से 9 5 45, ऐसा तो नहीं है, 9 6 54, ऐसा तो कोई ऑप्शन नहीं है। इसका मीनिंग कुछ ना कुछ छुटा हुआ है इसमें, ऑफ ऑफ है ना, मुझे लगता है यहाँ पर 5 से 5 तो 3 से शायद, हाँ भाई यहाँ पर 3/5 और कर देना है, इंटू 3/5, हाँ के 3/5 के 4/9 के 5/8 का, भाई 3/5 भी और कर दीजिए इसमें, 3/5 भी और कर देना क्योंकि ऑप्शन में कोई फिर मैच नहीं कर रहा है, तो 3/5 भी कर देना, तो इंटू 3/5। अब करना, यहाँ से 5 से 5 भी कैंसिल, 3 से ये 3 बार कैंसिल, अब ज़रा आ जाएगा यहाँ से 3 3 9 और 3 7 21, अब आ जाएगा आंसर 37, आ गया ना। हाँ उसको सही कर लेना है, 3/5 भी कर देना साथ में, 3/5, हाँ 3/5 भी कर देना। क्लियर है, बात समझ में आती है? तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा भाई, 37 जो होगा वो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो इसमें थोड़ा सा छूट गया था, अनुपम उपाध्याय, कोई बात नहीं बेटा, हाँ ठीक है। भाई कैसे आ जाएगा 111, कैसे आ जाएगा? हाँ 37 आएगा ना। ये देखो ध्यान से सुनो भाई, क्या करते हो भाई विक्की, दोबारा बता देता हूँ। देखो 222 के 3/5 के 4/9 का भी कितना 5/8, ऐसा है। 5 से 5 ये 3 बार, ये 2 बार, 2 से 1 111, 111 को 3 से डिवाइड करोगे तो 37 ही तो बन रहा है। हाँ ठीक है ना, 37 बन रहा है। हाँ तो option number 4 is the correct answer. कर लेना इसको सही भाई, 222 के 3/5 के 4/9 के 5/8, ठीक है ना, ऐसा कर लेना इसको सही। चलो अगला देखो भाई, अगला क्वेश्चन क्या कहता है जरा उसको समझो। उसने कहा 4 मैन एंड 3 वुमेन, 4 आदमी है और 3 महिलाएं, can do a piece of work in 6 days and 5 man and 7 women can do the same work in 4 days. In how many days will 1 man and 1 woman do the same work? ठीक है ना, तब उस कार्य को कितने दिन में करेंगे। चलो देखो भी, उसने कहा 4 मैन है प्लस 3 वुमेन है। याद है एक formula m1d1 equal to m2d2, मैं उसी में रख रहा हूं, लिख देता हूं चलो, m1d1 equal to m2d2।
M2 D2, यही है ना। कितने मैन है भाई? 4 मैन प्लस 3 वुमेन। कितने दिन में भाई? आप कहेंगे सर 6 दिन में। इसी तरह 5 मैन प्लस 7 वुमेन कितने दिन में भाई? 4 डेज में। तो पहले तो हमें ये बताना होगा, रिलेशन निकालना होगा, या तो हम एक एक दिन का कार्य निकाल लें या इनको अरेंज करें कि कितने मैन कितने वुमेन के बराबर है, ऐसा कुछ करें। तो मैं जो टारगेट कर रहा हूं यहाँ पर एक एक दिन का एफिशिएंसी निकाल लेता हूँ। कैसे भाई? देखो यहाँ से 2 से ये 2 बार, 2 से ये 3 बार, अब इसकी गुणा कर दो, 4 3 12, 12m plus 9w equal to कितना भाई? 10m plus 14w, ठीक है ना। अब यहां से हम क्या करते हैं, मैन मैन एक तरफ, वुमेन वुमेन एक तरफ, तो 2 मैन इक्वल टू कितना भाई? 2 man equal to 5 women, clear है। तो मैन और वुमेन तो 5/2। जैसे ही आपने ये किया ना, तो जैसे ही आपने ये किया तो तभी मैन अपॉन में वुमेन यदि आपने किया तो यहाँ पर इनका एक तरीके से एफिशिएंसी आ गई। बस इसका यूज कर लो, इसका यूज कर लो। अब देखो हमें किसका जवाब देना था कि वन मैन और वन वुमेन कितने दिन में उस काम को करेंगे। तो फिर इसी फॉर्मूले में 1 मैन प्लस 1 वुमेन कितने दिन में करेंगे, D1 equal to, या तो ये वाली क्वेश्चन ले लो या फिर ये। तो पहली वाली क्या थी, 4 मैन प्लस 3 वुमेन करते हैं कितने दिन में भाई, वो करते हैं 6 डेज में, ऐसा कुछ है। तो अब क्या करना है, जहां जहां m है वहां पर 5 रख दो, जहां जहां w है वहां 2 रख दो, अपने आप आ जाएगा। यहां पर 5 रखेंगे तो 5 1 ज़ा 5 और 2 1 ज़ा 2, 5 प्लस 2 7 आ गया, into D1 equal to 5 into 4 5 Chowk 20 plus 3 into 2 6 into कितना भाई 6। यहां से यदि हम देखें तो D1 की वैल्यू कितनी आ गई, 26 इंटू 6 अपॉन में कितना भाई 7, ऐसा कुछ आया। तो 6 6 36, 3 6 दूनी 12, 3 15। अब यहाँ से डिवाइडेड बाई 7, 7 2 ज़ा 14, बचा कितना 1, 16 होगा, 7 2 ज़ा 14 और ये कितना है 22, 2/7 आ गया भाई। तो ऑप्शन नंबर 2 जो होगा, ऑप्शन नंबर 3 जो होगा वो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो 22 2/7 डेज में वो वर्क को कर जाएंगे। तो भाई हम हमेशा ऐसा कर लिया करो कि बाद में फिर आपको कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस यहाँ एफिशिएंसी निकाल लिया करो, m upon में w जैसे भी है जो भी आ रहा है वो आपने निकाल लिया और फिर अपना सॉल्व कर दिया। ठीक है, बात समझ में आती है? किसी को डाउट तो नहीं भाई? चलें आगे। हाँ, तो correct answer is 22 2/7, option number 3 is a correct answer भाई। शिल्पा ने सही आंसर दिया भाई, विक्की का गलत हो गया भाई। हाँ हाँ, दोबारा बता देता हूँ, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, देखो घबराओ मत। देखो M1 D1 equal to M2 D2, तो हमें शुरुआत में दिया था क्या भाई, 4 मैन 3 वुमेन कितने दिन में, 6 डेज में। इसी तरह 5 मैन 7 वुमेन कितने, 4 डेज में। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से 2 से 2 2 ज़ा 2 3 ज़ा, ये बात समझ में आती है। अंदर मल्टीप्लाई किया 12 man plus 9 women equal to कितना भाई, 10 मैन प्लस 14 वुमेन। अब यहाँ से देखो मैन मैन एक तरफ, वुमेन वुमेन एक तरफ, तो यहाँ से मैन अपॉन में 1 5/2 आ गया, और 5/2 जैसे ही आया तो हमें क्या मिला, यहाँ से इनका वन डे वर्क मिल गया एक तरीके से, ये एक तरीके से एफिशिएंसी होगी, ठीक है ना। M equal to 5, W equal to 2, तो हमें किसका आंसर निकालना है, 1 मैन और 1 वुमेन कितने दिन में करेंगे, तो M1 plus 1 man plus 1 woman D1 days में करेंगे, और हमें पता है 4 मैन और 3 वुमेन कितने में करते हैं भाई, 6 में करते हैं। यहाँ से वैल्यू निकाली तो D1 की वैल्यू कितनी आ गई, 22 2/7। तो करेक्ट आंसर is 22 2/7 days में वो कर जाएगी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आ जाइए क्वेश्चन नंबर 13। देखो भाई क्वेश्चन नंबर 13 में क्या लिखा है, a train start from place D at 6 AM and reaches place G at 10 AM। The train B start from G at 8 AM and reaches place D at 11:30 AM. The distance between D and G is 200 kilometer. तो at what time will both the train meet each other? तो एक दूसरे से कितने बजे वो मिलेंगे ये आपको बताना है। देखो प्लेस कौन कौन है अभी, एक तो है D और एक है G, और D से G के बीच की डिस्टेंस कितनी है अभी, 200 किलोमीटर की है। अब यहां से हमें करना क्या है, यहां से एक ट्रेन चलती है कितने बजे, 6 बजे यहां से एक ट्रेन चलती है, और यहां से चल के D से और G पर पहुंचती है कितने बजे भाई, 10 बजे है, 10 बजे। दूसरी ट्रेन ऐसी है जो G से चलती है, ट्रेन B जो G से चलती है, ठीक है ना, और कितने बजे चलती है अभी ये 8 बजे चलती है और पहुंचती कितने बजे अभी, 11:30 पर ये पहुंचती है, 11:30 पर ये पहुंचती है। अब आप एक बात समझो, क्या हमें इनकी स्पीड पता है? नहीं पता। नहीं पता तो हम पहले फाइंड कर लेते हैं। भाई ये सोचो 6 बजे चल के 10 बजे पहुंचे हैं तो 4 घंटे में पहुंच गई, और 4 घंटे में कितने किलोमीटर गई भाई, 200। तो स्पीड आ गई कितनी भाई, स्पीड आ जाती है इसकी कितनी, 50 kilometre per hour, 50 kilometre per hour. अब दूसरे वाले की यदि हम देखें तो 8 बजे चल के 11:30 बजे पहुंचती है, 8 बजे चल के 11:30 बजे पहुंचती है, तो 3.5 घंटे लगाए, 3.5 घंटे लगाए, और 3.5 घंटे में कितने किलोमीटर, 200। तो स्पीड यदि हम देखें तो कितनी आ जाएगी, 200 अपॉन में कितना, 3.5, 3.5।
ऐसा कुछ है पक्का। अब यहां से पॉइंट हटाओगे तो ऊपर कितना आ जाएगा 10, 5 दूनी 10, 5 सत्ते 35, तो कितना 400/7 आ गया, 400/7 किलोमीटर पर आवर। अब इतनी बात तो हमें समझ में आ गई कि भाई इनकी स्पीड हमें पता चल गई। अब आपके माइंड में चलेगा क्या दोनों सेम टाइम पर चले? नहीं, ये 6 बजे चलती है तो ये 8 बजे चलती है, ठीक है। तो जब ये 6 बजे चल रही है तो 6 से 8 तक तो अकेली चलेगी, और 6 बजे से 8 बजे तक कितने घंटे अकेली चली? 2 घंटे। अरे भाई 2 घंटे में कितना किलोमीटर जाएगी? अरे भाई हमें पता है 1 घंटे में 50 किलोमीटर, क्योंकि 50 किलोमीटर पर आवर उसकी स्पीड आई थी, तो 1 घंटे में 50 है, दो घंटे में कितना भाई 100 किलोमीटर। तो जब तक 8 बजे होंगे तब तक ये 100 किलोमीटर जा चुकी होगी। हाँ ये ना भाई, जब तक 8 बजे होंगे तब तक ये 100 किलोमीटर जा चुकी होगी। फिर इसके बाद की बात यदि हम करते हैं तो इसके बाद फिर वो बचे कितने भाई 100 किलोमीटर। अब ये जो 100 किलोमीटर की डिस्टेंस है दोनों ने मिलकर ट्रेवल की होगी, 100 किलोमीटर की डिस्टेंस दोनों ने मिलकर ट्रेवल की है। अब ये जो दोनों ने मिलकर ट्रेवल की है 100 किलोमीटर, तो टाइम कितना लेंगे? टाइम is equal to क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। डिस्टेंस कितनी है भाई 100, और रही बात स्पीड की, तो दोनों की स्पीड को हम क्या कर देंगे ऐड, क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं तो स्पीड ऐड हो जाती है, सभी को पता है। तो इसका मीनिंग रिलेटिव स्पीड यूज होगी, ये इधर जा रही है, ये इधर जा रहे हैं, तो इसकी स्पीड है भाई 50 और इसकी स्पीड है कितने भाई 400 बाई कितना 7, तो 7 5 35, तो 100 अपॉन में कितना भाई 350 प्लस 400 अपॉन में कितना 7, 7 ऊपर आ जाएगा तो 700 अपॉन में कितना भाई 750 आ जाएगा। इतना ये आवर में है, लेकिन इस आवर को किस में कन्वर्ट कर देंगे? इसको आवर को हम कन्वर्ट कर देंगे भाई मिनट में। मिनट में कन्वर्ट करने के लिए इंटू कितना भाई इंटू 60। ये तो घंटे में आया, इसको मिनट में कन्वर्ट करने के लिए हमें किससे मल्टीप्लाई 60 से, 0 से 0, 5 से कितनी बार भाई आप कहेंगे सर 5 से 14 बार, 5 से 15 बार, 15 से ये कितनी बार भाई 4 बार, ये 56 मिनट। तो इसका मीनिंग 56 मिनट के बाद ही मिलेंगे। लेकिन 56 मिनट किसके 56 मिनट? 8 बजने के 56 मिनट बाद। और 8 बजने के 56 मिनट बाद का मीनिंग क्या है? 8:56 पर ये एक दूसरे से मिलेंगे। तो correct answer is 8:56 is the correct answer. अब बताओ भाई ये बात क्लियर हुई या नहीं हुई? दोबारा मैं बता देता हूँ। देखो भाई सिंपल सी बात है, दो अलग अलग स्टेशन है, आप दो प्लेस हैं, एक डी है और जी है, उनके बीच की डिस्टेंस थी 200 किलोमीटर। एक ट्रेन डी से चलती है जी के लिए 6 बजे चलती है तो 10 बजे, इसका मीनिंग 4 घंटे में पहुंचती है। दूसरी ट्रेन जी से डी के लिए चलती है 8 बजे चल के 11:30 बजे पहुंचती है। अब आपके माइंड में ये चलेगा कि जब ये 6 बजे चल के 10 बजे पहुंच रही है तो 4 घंटे में पहुंच रही है, और 4 घंटे में 200 किलोमीटर तो 1 घंटे में कितना भी 50 किलोमीटर, तो 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड आ गई। और दूसरी ट्रेन 8 बजे चल के 11:30 बजे पहुंच रही है तो 3.5 घंटे में, 3.5 घंटे में और 3.5 घंटे में 200 किलोमीटर, तो इसकी स्पीड आ गई 400/7 किलोमीटर पर आवर। क्या ये बात समझ में आती है? अब लेकिन एक बात सोचो, ये 6 बजे चलती है, ये 8 बजे चलती है, ये तो इससे 2 घंटे पहले चली तो 2 घंटे तक तो अकेले चली होगी, और ये घंटे में 50 तो 2 घंटे में 100, तो बाकी बची कितनी डिस्टेंस 100 किलोमीटर की। अब ये जो 100 किलोमीटर की डिस्टेंस है ये दोनों ने मिलकर ट्रेवल की होगी, और इसकी स्पीड है भाई 50 और इसकी स्पीड है कितनी 400/7, और जब दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे तो स्पीड क्या हो जाएगी ऐड, तो ये 7 ऊपर आ जाएगा, तो कितना आ गया भाई 56 मिनट के बाद ये दोबारा मिलेंगी, और सॉरी 56 मिनट के बाद ये मिलेंगे, और किसके 56 मिनट बाद, 8 o'clock के 56 मिनट बाद, it means 8:56 पर ये एक दूसरे से मिलेंगी। तो अब बताइए, ये बात मैं मानता हूं सभी को समझ में आ गई होगी, क्लियर है? चलो प्रवीण कुमार, चलिए बताओ भाई, करो क्वेश्चंस को करो, जवाब देते जाइए भाई। अगला देखिए भाई, सेशन को लाइक और शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। हाँ देखिए इसने क्या कहा, A can 2/3 part of a certain work in 6 days। हाँ, उसने कहा ए जो है 2/3 पार्ट को 6 डेज में कंप्लीट करता है। भाई कोई भी काम है उसका 2/3 पार्ट, अरे भाई जब 2/3 पार्ट को 6 डेज में कंप्लीट करता है तो पूरा काम कितने में करेगा? पूरा काम करेगा, देखो 2/3 पार्ट कर रहा है 6 डेज में तो पूरा काम करेगा 6 × 3/2, तो डेथ कितना भाई 9 डेज में है। इसी तरह बी की यदि हम बात करें, बी 1/3 पार्ट करता है कितने में, 8 में, तो पूरा काम 8 3 24, 24 डेज में। सी जो है, सी 3/4 पार्ट करता है 12 डेज में, तो पूरा काम करेगा 12 × 4 बाई कितना भाई 3, तो 3 चौक 12, that is कितना भाई 16 डेज में। हाँ यार पक्का, इतनी बात सभी को समझ में आता है, क्लियर है। अब क्या करें, इनका कॉमन मल्टीपल निकाल लो भाई, 144 मान लेते हैं टोटल वर्क कितना है, ये टोटल वर्क आ गया हमारा 144। अब वन डे वर्क, एक दिन का काम, ये 9 दिन में 144, तो एक दिन में कितना भाई 16 यूनिट, 16 निम्मा 144। ये 24 दिन में 144, तो एक दिन में 24 पंजे 24 छिक्का 144। अब ये 16 दिन में 144, तो एक दिन में कितना भाई 9। ये बातें समझ में आती हैं सभी को। अब क्वेश्चन के लैंग्वेज समझो, कहना क्या चाहता है। देखो हमने टोटल वर्क निकाल लिया, एक एक दिन का काम निकाल लिया। अब देखो क्वेश्चन में पूछा क्या है और क्या क्या कहा है। उसने क्या कहा, all of them, all of them का मीनिंग तीनों की तीनों, ए बी और C, all of them work together for 4 days, तीनों ने मिलकर 4 दिन काम किया। किस किसने भाई, ए बी और सी।
तीनों ने मिलकर 4 दिन काम किया, 4 डेज तक वर्क किया। फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ thereafter A and C leaves the work. A और सी ने काम छोड़ दिया, तो इसका मीनिंग बचा कौन है भाई? बी, बी बचा हुआ है। अब इसने कहा in how many days will B alone do the remaining part of the work, तो बी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। अब आप ये सोचिए 4 दिन में इन्होंने कितना काम किया होगा, इनको जोड़ लो भाई, 4 दिन में कितना किया होगा, 16, 16 और यहां से 6, 16 और 6 कितना हो गया भाई 22, ठीक है ना, 22 और 9 कितना भाई 31, तो एक दिन का 31 है, तो 4 दिन का 4 × 31, तो 4 एकम 4, 4 3 12, ठीक है, ये हुआ। तो 124 यूनिट इन्होंने कर लिए 4 दिन में, 124, तो टोटल था 144, तो कितना 20 यूनिट बचा हुआ है। अब ये 20 यूनिट करेगा कौन, इन 20 यूनिट के लिए करेगा कौन भाई, 20 यूनिट करने के लिए कौन करेगा भाई, वो करेगा बी। और बी का एक दिन का काम कितना है भाई 6, तो 20 यूनिट करने में 20 बाई कितना 6, 6 3 18, बचा कितना भाई 2, तो 2/6, तो 2/6 का मीनिंग 1/3, और 1/3 का मीनिंग होता है 0.33, तो 3.33 डेज में वो रिमेनिंग वर्क को कर देगा, ठीक है ना, 3.33 डेज में रिमेनिंग वर्क को कर देगा। क्लियर है, बात समझ में आती है? चलिए आगे देखिए भी अगला देखो, चलो इनमें से बताओ, इस क्वेश्चन को बताइए, इस क्वेश्चन को भैया फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। Which of the following is not a leap year, इनमें से कौन सा लीप ईयर नहीं है ये आपको बताना है, इनमें से कौन सा लीप ईयर नहीं है ये आपको बताना है। चलो इस क्वेश्चन का जवाब आप लोग दीजिए, इस क्वेश्चन का जवाब आप लोग दीजिए। बताइए इनमें से कौन सा लीप ईयर नहीं है। देखो बेटा लीप ईयर की कंडीशन पहले जान लीजिए, लीप ईयर की कंडीशन क्या होती है। देखो पहले हमें देखना होता है कि किस ईयर को हम चेक करें, कि यदि वो ईयर सेंचुरी ईयर है, सेंचुरी का मीनिंग शताब्दी वर्ष है, तो सेंचुरी ईयर को हमेशा 400 से डिवाइड करके चेक किया जाता है। सेंचुरी ईयर को 400 से और नॉन सेंचुरी ईयर को 4 से डिवाइड करके चेक किया जाता है। तो पहली चीज तो हमें यही देखना है कि ये सेंचुरी ईयर है कि नॉन सेंचुरी ईयर है।
चारों के चारों क्या है, सेंचुरी ईयर है। ये सब क्या है, सेंचुरी ईयर है। सबके लास्ट में क्या आ गया, 2 2 0 है, तो आप कह सकते हैं ये सब क्या है, सेंचुरी ईयर है। और सेंचुरी ईयर को किससे हमेशा डिवाइड करते हैं भाई, 400 से। और यदि वो 400 से डिवाइड हो गया तो लीप ईयर है, और नहीं हुआ तो लीप ईयर नहीं है, सिंपल सी बात है। अब 800 की बात करता हूं, 800 400 से पूरा पूरा डिवाइड होता है तो इसका मीनिंग लीप ईयर है। 1200 400 से डिवाइड हो जाता है तो पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, लीप ईयर है। और 2000 भी 400 से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है तो लीप ईयर है। लेकिन 1400 से डिवाइड नहीं होता तो 1000 लीप ईयर नहीं है। Option number 3 is the correct answer. Option number 3 इसका बिल्कुल सही आंसर है। तो भाई सबसे पहला काम यही होगा कि आप ये चेक करें कि वो लीप ईयर सेंचुरी ईयर है या नॉन सेंचुरी ईयर है। यदि नॉन सेंचुरी ईयर होता तो 4 से डिवाइड करके हम चेक करते। क्लियर है बात? दोनों बातें मैंने आपको समझा दी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए भैया, इसने कहा for the first 2 year the rate of interest is 3% per annum, for the next 3 year, पहले 2 साल है 3%, अगले 3 साल है भाई 8%, और 5 साल से ज्यादा जो टाइम है, 5 साल से ज्यादा के टाइम के लिए वो कितना भाई, 5 साल से जितना भी साल ऊपर है उतने 10% के हिसाब से है। तो तब एक पर्सन को simple interest, a person get 1520 as a simple interest, 1520 उसे सिंपल इंटरेस्ट मिला फॉर 6 ईयर, 6 साल के लिए। तो what amount had he deposited, तो उसने कितना अमाउंट डिपॉजिट किया था ये आपको बताना है। अब इसके लिए आप क्या करें, सिंपल सा है, देखो कुछ मत करो, पहले 2 साल 3% है तो यहां पर परसेंटेज लिख लेंगे कितना परसेंट है, और यहाँ ईयर मतलब कि रेट ऑफ इंटरेस्ट और ईयर, are into Y या आप कह लीजिए टी कर लेते हैं। 2% 2 साल 3%, तो टोटल कितना भाई 6% मिलेगा पहले 2 साल में। फिर 3 साल, अगले 3 साल में कितना भाई 8%, तो 8 3 24, 24% यहाँ मिला। फिर 5 साल हो गए भी, 5 साल हो चुके ना, उल्टा लिख दिया भी मैंने इनको, हाँ 3% 2 साल, तो ओवरऑल 6% मिला। फिर यहाँ पर 8% है 3 साल, तो 8 3 24% यहाँ मिला। अभी तक कितने साल हो गए हैं, 5 साल अभी, लेकिन टोटल 6 साल का था तो हमारे पास 1 साल और बचा है, और उस 1 साल में कितना परसेंट, 10%, एक साल के लिए कितना भी 10%। तो यदि हम यहाँ से देखें तो ओवरऑल कितना परसेंट मिल गया भाई, 40%। तो इसका मीनिंग जो इंटरेस्ट मिला है वो प्रिंसिपल का कितना है, 40%। तो प्रिंसिपल का 40% वो किसके बराबर हो गया, डायरेक्ट आप ये कह सकते हैं 1520 के बराबर। तो प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, 1520 इंटू 100 अपॉन में कितना भाई 40, इसके 0 से ये 0, 4 से ये कैंसिल, 4 3 12, 4 8 32, तो 3800 उसका क्या होगा, प्रिंसिपल हो जाएगा। तो correct answer is 3800 is the correct answer. ठीक है ना, बात समझ में आती है। आसान सा क्वेश्चन था, बहुत आसानी से हम इसको कर सकते थे। बहुत अच्छे भाई, जिस जिसने किया है ये क्वेश्चन, आरती ने किया है, शिल्पा ने किया है, हाँ श्रीवास्तव जी ने किया है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। विक्की ने, हाँ निरंजन, हाँ प्रतीक, बहुत ही अच्छे भाई, वेरी गुड। क्लियर है बातें, यहाँ तक समझ में आ गई। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्या कहते हैं। अगला भाई इसको सॉल्व करो। देखो भाई बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन दिया हुआ है। जैसे इसने क्या क्या कहा, 9.3 into 9.3 into 9.3 plus 1 upon में इसको लिखा 9.3 into 9.3 minus 9.3 plus 1, यही है ना। अब आप यहां से थोड़ा सा दिमाग लगाओ भाई, कहीं ना कहीं आप ये देख रहे हैं कि यहां पर क्यूब है, 9.3 का क्यूब, 9.3 का क्या लिख सकता हूं क्यूब, और प्लस 1 का क्यूब तो 1 ही होता, तो 1 क्यूब मैंने भी लिख लिया, कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं। यदि आप यहां देखें तो 9.3 का स्क्वायर है माइनस 9.3 और प्लस यहां स्क्वायर है तो 1 का स्क्वायर भी 1 होता है। तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा भी होगा क्या भाई, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है ये, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, देखो बस उसको घुमा के दिया गया है। आपने ये पढ़ा होगा a cube plus b cube क्या होता है, वो होता है हमारे पास क्या a plus B और दूसरे ब्रैकेट में आता है भाई क्या, दूसरे ब्रैकेट में आता है a square plus b square minus a b, ऐसा कुछ हुआ करता है। ठीक है, क्लियर है। अब वही चीज यहां पर भी है, सेम वही चीज यहां पर भी है। ठीक है, तो अब देखो यदि मैं इसको ओपन करता हूं तो ऐसे ही आ जाएगा 9.3 प्लस 1 और दूसरे ब्रैकेट में क्या आएगा भाई 9.3 का स्क्वायर प्लस 1 का स्क्वायर माइनस 9.3 इंटू 1, यही आएगा। और नीचे कितना है 9.3 का स्क्वायर है और माइनस 9.3 है और प्लस 1 का स्क्वायर है, सेम वही चीज़ है। तो अब आप एक बात देखिए कौन सा पार्ट हमारे पास कैंसिल हो रहा है। हाँ, यहाँ से ये वाला पार्ट बिल्कुल सेम है, ये कैंसिल हुआ, तो हमारे पास बचा इतना 9.3 प्लस 1, 9.3 प्लस 1 that is कितना आ गया भाई 10.3 is the correct answer. तो option number 2 is the correct answer, option number 2 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
क्लियर है, बातें समझ में आती हैं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, तो वैसे भी आपको इतना सारा वहाँ लिखना नहीं है, ये तो केवल मुझे आप लोगों को समझाने के लिए इतना लिखना पड़ता है। आप जैसे ही क्वेश्चन में देखेंगे भाई इस तरह की फॉर्म बन रही है तो समझ जाओ यहाँ कौन सा वाला पार्ट है, प्लस वाला क्वेश्चन है तो प्लस ही होना है, सिंपल सी बात है। इन दोनों का सम 10.3 आएगा, करेक्ट आंसर आधे सेकंड का है। लेकिन ये बातें आपको समझनी होगी और केवल मुझे समझाने के लिए इतना सारा कुछ लिखना पड़ता है, अदरवाइज वहां पर पेपर में आपको इतना कुछ भी नहीं लिखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है जरा समझिए। इसने कहा there are 10 boys and 15 girls, भाई यहाँ पर 10 लड़के और 15 लड़कियां हैं। Of in a class of commerce 3 student are chosen at random, उनमें से हमने 3 स्टूडेंट हमने चूज की। What is the probability that 2 girls and 1 boy have been selected? तो भाई देखो अब प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है, प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है तो प्रोबेबिलिटी कैसे निकालेंगे? पहले टोटल आउटकम्स, टोटल आउटकम कैसे, तो पहले तो देखो हम सेलेक्ट कितनों को कर रहे हैं। 3 student are chosen at random, भी हम 3 को सेलेक्ट कर रहे हैं। तो पहली चीज तो ये हो गई टोटल कितने स्टूडेंट हैं, 10 लड़के हैं और 15 लड़के हैं, तो टोटल हो गया भाई 25। उन 25 में से हम सेलेक्ट कर रहे हैं 3 को, तो 25C3 हो गया, ठीक है ना। अब वो जो 3 है उनमें से हम चाहते क्या है कि 2 तो लड़कियां हों, टोटल लड़कियां कितनी है भाई 15, तो 15C2। लेकिन सेलेक्ट हमने 3 को किया है, 3 को करना है तो 3 में से तो अभी 2 ही हुए हैं, तो इसका मीनिंग एक बचा हुआ है अभी, हाँ। और उसमें एक क्या हो, लड़का हो, 1 बॉय कह रहा है भाई, तो 10C1, 10C1। क्या ये बात समझ में आती है? अब जरा इसको सॉल्व कर लेते हैं, नीचे कितना आता है जरा उसको देखिए। नीचे यदि हम सॉल्व करें तो 3 × 2 × 1, ऊपर कितना आता है भाई 25 × 24 × 23। क्लियर है? यहां से ऊपर लिखेंगे 15 × 14 अपॉन में 2 × 1 और यहाँ पर भाई 10। यहाँ से यदि हम देखें तो 6 चौक 24, 4 आ गया, और 2 से ये कितनी बार भाई 7 बार आ गया, तो कितना आ जाएगा 15 × 7 × 10 अपॉन में 25 × 4 × 23, ऐसा कुछ आ जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, 5 से ये 15, 5 5 25, 5 से ये 2 बार, 2 से ये 2 बार, तो कितना भाई 7 21, 21 अपॉन में कितना भाई 46, 21/46। तो करेक्ट आंसर जो आ जाएगा 21/46, option number 3 is the correct answer. Option number 3 जो होगा वो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
ठीक है ना। ऑप्शन नंबर 3 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्या ये बात क्लियर हो गई सभी को? तो ऐसा मुश्किल क्वेश्चन नहीं था कि बहुत ज़्यादा टफ है, तो आप लोग कर सकते हैं। ये बात मैं मानता हूं कि क्योंकि मैंने इस तरह के आपको जब टॉपिक पढ़ाया था तब भी आपको समझाया था, ये चीज़ें आपके माइंड में सेट हो जानी चाहिए कि हमें करना क्या है, किस तरह से इस क्वेश्चन को डील करना है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है भाई, देखो कितना आसान सा क्वेश्चन दे दिया। इसने कहा how many days are there in Y week and 20 Y days. देखो कुछ बच्चे तो यहां पर भी गड़बड़ कर जाएंगे। चलो इसका जवाब आप ही लोग दो, इसका जवाब मैं आप लोगों से पूछता हूं। चलिए बताइए, इससे आसान क्वेश्चन कुछ भी नहीं हो सकता। सीपक क्या डाउट है उसमें, पिछले क्वेश्चन में डाउट है क्या है, बताइए बताइए, जो भी डाउट है तो बताइए, मैं आपको बता देता हूँ। चलिए एक बार मैं बता देता हूँ। देखो इसमें क्या था, टोटल 25 व्यक्ति हैं, 10 लड़के और 15, 3 को हमें सेलेक्ट करना है, तो 25C3, क्योंकि सिलेक्शन का काम करता है हमेशा कॉम्बिनेशन C, ठीक है ना। अब रही बात उनमें से 2 लड़कियां होनी चाहिए, टोटल गर्ल्स है 15, 15C2 और बॉय होने चाहिए 1, तो 10C1। Clear है। अब देखो वैल्यू कैसे निकालते हैं, इनकी वैल्यू देखो ध्यान से, यही चीज़ आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो नीचे देखो 3 25C3 है ना, तो 3 × 2 × 1, नीचे 1 तक ले गए तो 3 स्टेप चले ना, तो ये ऊपर भी हमें 3 स्टेप चलने हैं और डिक्रीजिंग ऑर्डर में 25, 24 और 23 ये आ गया। इसी तरह से 15C2 की वैल्यू 2 × 1 और ऊपर आ गया 15 × 14, इसको सॉल्व किया और 10C1 होता है भाई 10, तो यहां से सॉल्व करके 21/46। क्या बात है भाई, बहुत बढ़िया भाई, गड़बड़ कर दिया। देखो इतना आसान से क्वेश्चन में कैसे गड़बड़ कर सकते हो, हाँ ऐसे कैसे गड़बड़ कर सकते हो। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो। देखो इसने लिखा क्या है, how many days are there in Y week, Y week है हमारे पास, वाई वीक्स है और 20 वाई डेज है। ये तो ऑलरेडी डेज है, इनको तो चेंज करना ही नहीं है, इनको बदलना है डेज में। और एक वीक में कितने दिन होते हैं भाई, 7, एक में 7 है तो वाई में कितना 7y plus इसमें डेज, यहां पर डेज कितने हैं 2y, तो राइट आंसर 9y नहीं हो जाएगा क्या? आप लोग ऐसे कैसे कर सकते हो भाई, इतना तो मैं हाँ इतना तो भाई आपसे तो हाँ, ऐसी उम्मीद नहीं कर सकता भाई मैं, आप लोग इसमें क्वेश्चन में गड़बड़ कर देंगे। तो correct answer is 9y is the correct answer, ठीक है ना। हाँ ध्यान से क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लिया करें। मैं समझ गया आपसे आता तो था, दिक्कत क्या थी कि आपने जल्दबाजी में पढ़ा है ना। तो मैं आपसे बार बार ये कहता हूं जब क्वेश्चन को पढ़ो पूरा ध्यान से पढ़ो, क्या क्या हमें दिया है, क्या चीज बोल रहा है, क्या वर्ड है, उन पर जाओ। हाँ ठीक है ना, बात समझ में आए। ये जो आगे दिया है ना, ये यहां पर 2y days है, क्योंकि ये तो ऑलरेडी डेज है, और ये क्या है, वीक है, तो वीक के डेज कन्वर्ट करोगे, एक वीक में 7 दिन, तो y में 7y और 2y वो डेज है, तो टोटल 9y नहीं आ जाएगा क्या? हाँ समझ में आ गया ना। चलिए आगे देखिए। चलिए अब देखिए इसने कहा if 50% of x is equal to the sum of the y plus 20, तो what will be the value of x minus 2y, x minus 2y की वैल्यू क्या होगी, ये आपको बताना है। देखो 50% का मीनिंग बताओ, चलो भाई 50% का मीनिंग क्या होता है? 50% का मीनिंग होता है 1/2, आधा होता है। तो x by 2 equal to वो किसके बराबर है, y plus 20 के बराबर है, y plus 20 के। तो x by 2 equal to किसके बराबर है, y plus 20 के बराबर है। तो what will be the value of x minus 2y, तो x minus 2y की वैल्यू क्या होगी, इस 2 को इधर ले जाओ तो x equal to कितना आया, 2y plus 40। तो इस 2y को इधर ले जाएंगे तो x minus 2y equal to कितना आ गया भाई, 40। तो करेक्ट आंसर is 40। तो right answer is 40 is the correct answer, 40 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, बातें क्लियर हैं, चलें आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। धीरे धीरे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो और चलो सॉल्व करो, कोशिश करो चलो इस क्वेश्चन को करने की। अच्छा क्वेश्चन है। देखो इसने क्या कहा, the ratio, बहुत ध्यान से पढ़ना। और ये टाइप, ये वाला जो क्वेश्चन है ना, मैंने एक नहीं, एक एग्जाम में नहीं, बहुत एग्जाम में देखा मैंने ये, और चाहे वो एसएससी सीपीओ, एसएससी में, यूपी पुलिस के एग्जाम में सेम क्वेश्चन है ये, बस वो थोड़ी थोड़ी वैल्यू बदल देता है, बाकी कुछ नहीं। ये क्वेश्चन इतनी बार आया होगा। देखो इसने क्या कहा, the ratio between the fare of first class और सेकंड क्लास। भाई एक फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास का जो ट्रेन का जो फेयर है, फेयर का रेशो जो है चेन्नई टू बेंगलुरु is 20:1।
देखो दो हैं, ये एक फर्स्ट क्लास ट्रेन है, ये सेकंड क्लास, ठीक है ना। उसके फेयर का जो रेशो है वो क्या है, 20:1 का। 20:1 क्या बता रहा है कि यदि फर्स्ट क्लास का टिकट 20 रुपए का है तो सेकंड क्लास का टिकट 1 रुपए का है। एक तरीके से यही रेशो है। फिर उसने कहा the ratio of number of passenger travelling between these station in the first class and second class is 1:40। जो पैसेंजर है, नंबर ऑफ पैसेंजर है, उनका जो रेशो है 1:40, 1:40। इसका मीनिंग ये है कि यदि फर्स्ट क्लास में एक व्यक्ति ट्रेवल करता है तो सेकंड क्लास में 40 व्यक्ति ट्रेवल करते हैं। अब यहां से देखो एक बात सुनो, यहां से हमारे पास जो कलेक्शन होगा इस वाले से, फर्स्ट क्लास से, तो अब आप कहेंगे कितना हो जाएगा। अब आप एक बात सोचो, यदि एक टिकट है 20 रुपए का और एक ही पैसेंजर बैठा तो कितने रुपए आएंगे? आप कहेंगे सर 20 रुपए आ जाएंगे। क्लियर है। अब यदि सेकंड क्लास में का टिकट 1 रुपए का है लेकिन पैसेंजर तो 40 बैठे, तो 40 रुपए यहां से आ गए, तो टोटल कितने रुपए आ गए हमारे पास, 60 रुपए आ गए। लेकिन उसने क्या कहा, if a sum of rupees 3600 is collected from the passenger travelling between these two station on a certain day। उसने कहा यदि एक दिन, किसी दिन वहां से जो टोटल कलेक्शन का जो सम है दोनों से, फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास से जो कलेक्शन हुआ वो 3600 रुपये है, लेकिन हमारे हिसाब से तो कितना आ रहा है अभी 60 रुपये, लेकिन कह रहा है अभी 3600 है, तो कितना गुना हो रहा है अभी, ये देखें तो 60 टाइम्स हो रहा है, है ना, 60 टाइम्स हो रहा है तो 60 गुना हो रहा है। तो आपसे पूछा है find the amount collected from the first class passenger, तो फर्स्ट क्लास पैसेंजर से कितने अमाउंट कलेक्ट की गई थी, तो यहाँ से इसका भी 60 टाइम्स कर दीजिए, इसका 60 टाइम्स करेंगे तो 6 दूनी 12, तो 1200 रुपया। तो फर्स्ट क्लास से हमें कितना मिला था, 1200 रुपये मिला था, ऑप्शन नंबर 3। बहुत अच्छे भाई, जिस जिस बच्चे ने इसका जवाब दिया बहुत ही शानदार। विक्की, प्रतीक, निम्रता, ठीक है, श्रीवास्तव जी, शिल्पा, दुर्गा, आरती, हाँ बहुत ही अच्छे भाई, बहुत शानदार, सभी शानदार बच्चे हैं भाई। हाँ अनुपम, बहुत ही सही भाई। नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट क्या कहता है, अच्छा क्वेश्चन, बहुत ही शानदार क्वेश्चन। चलो <clears throat> question क्या कहना चाहता है ये जरा देखो। इसने कहा 0 factorial plus 1 factorial plus 2 factorial plus 3 factorial plus on plus 98 factorial, और इसको मैंने डिवाइड किया किससे भाई, 5 से। इसको मैंने किससे डिवाइड किया भाई, 5 से डिवाइड किया। तो जब मैं 5 से डिवाइड करता हूं तो उसने पूछा है what will be the remainder, remainder क्या होगा, शेष कितना बचेगा, ये आपको बताना है। यदि मैंने 5 से डिवाइड किया तो रिमाइंडर कितना आएगा ये आपको बताना है, ठीक है। चलो एक छोटी सी बात बताओ भाई, पहले तो एक छोटी सी बात कंसेप्ट को समझ लेते हैं, जान लेते हैं। यदि मैं आपसे ये कहता हूं, ध्यान से समझना, कि मैं आपसे ये कहता हूं 40 को यदि मैं 5 से डिवाइड करूं तो क्या रिमाइंडर आएगा? चलो ये बताओ। हाँ, 40 को यदि 5 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा? हाँ, तो आप कहेंगे सर पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है तो रिमाइंडर भाई 40 को यदि मैं 5 से डिवाइड करता हूं तो 5 8 40, तो रिमाइंडर क्या आया भाई? 0 आया। रिमाइंडर क्या आया? 0 आया। क्लियर है, बात समझ में आती है? रिमाइंडर कितना आया भाई? 0 आया। लेकिन एक बात सोचो, यदि मैं इस 40 को ऐसे ना लिखकर 40 40 ना लिखकर इसको मैं ऐसे भी तो ब्रेक करके लिख सकता हूं, 8 × 5, 8 5 40 ही तो होते हैं। और यदि मैं इसको 5 से डिवाइड करता हूं तो रिमाइंडर क्या रहे? तब भी 0 ही, तो बात तो एक ही है, तब भी क्या रहेगा? 0 ही रहेगा। क्यों रहेगा? हमने यहां से एक कंसेप्ट सीख लिया। कंसेप्ट क्या सीख लिया? जिस नंबर से मैं डिवाइड कर रहा हूं यदि वही नंबर ऊपर मल्टीप्लिकेशन में है तो रिमाइंडर 0 ही आएगा। बात समझ में आती है ना? यदि मैं जिस नंबर से मैं डिवाइड कर रहा हूं यदि वही नंबर ऊपर मल्टीप्लिकेशन में है तो रिमाइंडर हमेशा क्या आएगा? 0 ही आएगा। ये बात हमारे माइंड में बैठ जानी चाहिए यहां से, ठीक है ना। अब यदि मैं एक बात सोचूं, यदि मैं यहां पर कुछ भी लिख लूं, जैसे 3 × 7 × 9 × 5 × 4 लिख लिया और आपसे कहा कि भाई 5 से डिवाइड करो और रिमाइंडर बताओ, 5 से डिवाइड करो रिमाइंडर बताओ, तो 5 से डिवाइड करें रिमाइंडर बताएंगे तो फिर भाई 5 ऊपर दिखाई दे रहा है, 5 से डिवाइड कर रहे हैं तो रिमाइंडर फिर 0 ही रहेगा। ये बात समझ में आती है? रिमाइंडर क्या रहेगा? फिर भी 0 ही रहेगा। क्या ये बात समझ में आती है? फिर भी 0 ही रहेगा। ये बात क्लियर। अब देखो, जब हमें ये बात समझ में आ गई कि जिस नंबर से आप डिवाइड कर रहे हैं यदि वही नंबर या उसका मल्टीपल भी हो सकता है, कोई ऐसा जरूरी नहीं कि वही नंबर, उसका मल्टीपल भी होगा तो रिमाइंडर क्या आएगा? 0 आएगा। ये बात क्लियर हो गई। क्लियर। अब इस लॉजिक का हम यूज यहां करते हैं। कैसे भाई? देखो, अब आप एक बात सोचिए कि हमें करना क्या है, 0 factorial plus 1 factorial plus 2 factorial plus 3 factorial and so on up to 98 factorial. अब 98 फैक्टोरियल का मीनिंग क्या समझते हो? 98 फैक्टोरियल का मीनिंग ये होगा, अब ध्यान से समझना भाई, 98 फैक्टोरियल का मीनिंग ये होगा 98 into 97 into 96 and so on, यहां पर 5 4 3 2 और 1, यही तो आएगा ना। और डिवाइडेड बाय कितना? Divided by 5। यदि 98 फैक्टोरियल को 5 से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर क्या आएगा? चलो भाई बताओ, रिमाइंडर आएगा यहां 0। क्यों? क्योंकि 98 फैक्टोरियल में भी तो 5 है भाई, आ रहा है ना, 5 into 4 into 3 into 2 into 1, और डिवाइड किससे कर रहे हैं? 5 से, तो 5 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना आ गया भाई? 0 आ गया। तो जब 98 फैक्टोरियल को डिवाइड किया तो रिमाइंडर 0। अब इससे इधर यदि मैं 98 हटा दूं तो अब कितने फैक्टोरियल रह गया भाई? आप कहेंगे सर 97 है यहां पर, 97 into 96 into 95 and so on up to 5 4 3 2 1। अब भी रिमाइंडर क्या आ जाएगा? 0, क्योंकि 5 तो यहां पर भी है। फिर 96 फैक्टोरियल में भी 5 आएगा। कहां तक 5 आता जाएगा भाई? 5 फैक्टोरियल तक तो 5 आएगा ही आएगा।
तो 5 फैक्टोरियल में हर इसमें, क्योंकि 5 फैक्टोरियल की वैल्यू होगी 5 into 4 into 3 into 2 into 1, clear है। तो 5 फैक्टोरियल तक तो रिमाइंडर आया 0। अब बचा कौन कौन से हमारे पास, एक तो 0 factorial plus 1 factorial plus 2 factorial plus 3 factorial और प्लस 4 फैक्टोरियल, यही तो बचा, क्योंकि 4 फैक्टोरियल में 5 नहीं आएगा। 4 फैक्टोरियल में क्या होगा, 4 into 3 into 2 into 1। अब और डिवाइड करना है किससे, 5 से डिवाइड करके रिमाइंडर निकालना। अब यहां से 0 फैक्टोरियल की वैल्यू क्या होगी, 1 प्लस 1 प्लस 2 इंटू 1 2 आ गया। 3 फैक्टोरियल की वैल्यू 3 इंटू 2 इंटू 1 तो 3 दूनी 6, और 4 फैक्टोरियल की वैल्यू कितनी आएगी, 4 3 12 दूनी 24, 24, और डिवाइडेड बाई कितना भाई 5। अब यहां से देखो इनको जोड़ लो, इनको यदि आप जोड़ेंगे तो कितना आ जाता है 24 और 6 कितना भाई 30 और 2 32 33 34, तो 34 बाई कितना भाई 5, और 5 से मैंने डिवाइड कर लिया तो रिमाइंडर कितना है अभी 4 आ गया। क्लियर है? तो रिमाइंडर कितना है अभी 4। भाई इसको 5 से 34 को 5 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा अभी 4, 4 रिमाइंडर आएगा ना, तो करेक्ट आंसर is 4। हाँ 2 नहीं आएगा भाई, 2 नहीं आएगा, 2 नहीं आएगा। अब बताओ भाई इतनी बात समझ में आ गई, क्लियर है भाई? हाँ, तो रिमाइंडर क्या आएगा भाई, 4 आ जाएगा भाई। रिमाइंडर कितना आएगा, 4। हाँ अब बताओ भाई चीजें क्लियर है? भाई 34 को 5 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा? हाँ भाई, नहीं नहीं भाई 1 होता है। चले अगला देखो भाई, हाँ भाई वही तो लिखा है। ठीक है, चलिए चलिए आगे शुरू करें। नेक्स्ट देखिए भाई, नेक्स्ट क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, after travelling a distance of 300 kilometre a train meets an accident which is 40% less than total distance. ठीक है ना, ठीक है ना, टोटल डिस्टेंस से कितना 40% कम है। ठीक है, अब it takes an hour to repair and the train and the then speed of the train is reduced by 20%. The total delay is of 2 hours. Find the original speed of the train. Train की original speed क्या होगी ये आपको बताना है। ट्रेन की original speed क्या होगी ये आपको बताना है। चलो बताओ भाई, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हाँ देखो कहानी क्या है, कहानी कुछ इस तरह से है। एक ट्रेन है, मान लेते हैं यहां से चली, 300 किलोमीटर चल दी। 300 किलोमीटर चलने के बाद फिर क्या हुआ, एक्सीडेंट हुआ और उसने कहा meet an accident which is 40% less than the total distance. ये वाली जो डिस्टेंस है ये टोटल डिस्टेंस से 40% कम है, तो इसका मीनिंग ये वाले जो 300 किलोमीटर है ये 60% के बराबर है। 60% के बराबर है तो इसका मीनिंग आगे का जो पार्ट बचा वो कितने किलोमीटर का बचा भाई, 200 किलोमीटर का बचा, क्योंकि टोटल डिस्टेंस से 40% कम वो अभी तक चल पाई थी। क्लियर है भाई, टोटल डिस्टेंस 500 हो गई ना, हाँ क्लियर है। फिर क्या हुआ, इसके बाद क्या हुआ, अब उसने देखो क्या कहा था, यहां पर एक्सीडेंट हुआ था, मीट एन एक्सीडेंट, कहां पर 300 किलोमीटर चलने के बाद वो एक्सीडेंट से मीट हुआ और यहां पर उसकी स्पीड क्या हो गई, वो एक घंटा रिपेयरिंग में लगा और एक घंटा लेट वो पहुंची, ठीक है ना, क्लियर। तो टोटल 2 घंटे डिले हुई है, ये तो कहने का मीनिंग है टोटल 2 घंटे डिले हुई थी। लेकिन यहां पर जब वो एक्सीडेंट से मीट होती है तो तब उसकी जो स्पीड है, तो इसकी स्पीड कितनी परसेंट कम हो जाती है, 20% कम हो जाती है। तो स्पीड 20% का मीनिंग क्या हुआ, 20% का मीनिंग होता है 1/5, तो इसका मीनिंग 5 से 4 रह गई, स्पीड हो गई 5 से 4। जब वो दोबारा से यहां से चलना शुरू किया तो स्पीड हो गई 5 से 4, तो टाइम क्या हो जाएगा, टाइम हो जाएगा 4 से 5, ठीक है, 4 से 5। अब एक बात सोचो तो आपसे पूछा है कि उसकी ओरिजिनल स्पीड कितनी थी। अब देखो यहां पर देखो, यदि वो पहले 4 मिनट में पहुंचती थी तो अब 5 मिनट में, या 4 घंटे में तो अब 5 घंटे में पहुंच रही है। तो यहां पर कितने घंटे लेट है भाई, 1 घंटा लेट है। लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है अभी 2 घंटे, लेकिन भाई हम 2 घंटे लेट नहीं लेंगे। क्यों नहीं लेंगे 2 घंटे लेट? क्योंकि उनमें से उस 2 घंटे में से 1 घंटा तो यहाँ उसके रिपेयरिंग में लगा, तो वो जो चलने में जो केवल जब वो चली है एक्सीडेंट के बाद वो चली है तो उसमें कितना, इसका मीनिंग यदि वो एक्सीडेंट के बाद एकदम चल देती है, 1 घंटा उसका रिपेयर ना करके वो एकदम चलती है, तो इसका मीनिंग 1 घंटा ही लेट होती, 1 घंटा ही क्या होती, लेट होती, वहां पर 1 घंटा लेट होती, क्योंकि 1 घंटा उसका रिपेयरिंग का था तो 1 घंटा वैसा बचा, तो इसका मीनिंग 1 घंटा ही वो लेट होती। तो यदि वो अपनी दूसरी स्पीड से 20% कम स्पीड से चलती तो 1 घंटा लेट होती। यहाँ पर भी 1 है तो 1 किसके बराबर, 1 के, तो इसका मीनिंग 4 किसके बराबर है, 4 के। तो यदि वो अपनी ओरिजिनल स्पीड से चलती तो ये वाला जो पार्ट है 200 किलोमीटर का, तो ये 4 घंटे में ट्रेवल कर लेती। और जब वो 4 घंटे में ट्रेवल करती 200 किलोमीटर, तो इसकी स्पीड कितनी आ जाएगी, स्पीड is equal to क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम। डिस्टेंस तो है भाई 200, टाइम कितना है भाई 4, तो यहाँ से 50 किलोमीटर पर आवर की उसकी ओरिजिनल स्पीड थी। तो correct answer is 50 kilometre per hour. तो right answer is 50 kilometre per hour उसकी ओरिजिनल स्पीड थी।
क्या ये बात समझ में आती है? 50 किलोमीटर पर आवर उसकी ओरिजिनल स्पीड थी। बातें समझ में आती है ना? हमने 2 क्यों नहीं लिया? क्योंकि उस समय से 1 घंटा उसका रिपेयरिंग में था, क्योंकि रिपेयरिंग के टाइम पे वो तो नहीं चली है ना, ठीक है ना। यदि वो चलने वाला हमने लेना है, यदि वो एक्सीडेंट से मीट करके एकदम चलने शुरू हो जाती तो फिर वो ये 2 घंटे लेती तो तब यहाँ पर 2 लेते, तो 1 = 2, तो वो 8 हो जाता, तब चलता भी। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या कहता है। हाँ, इसने कहा मुंबई में एक कैसीनो में 3 टेबल हैं, ए बी और सी, ए बी और सी, ए बी और सी, 3 टेबल है। अभी प्रतीक नहीं आया समझ में, हाँ ठीक है, बात समझ में आती है। कैसीनो में 3 टेबल हैं ए बी सी, और इन पे जो रेशो दिया गया है, A pays in the ratio 20:1, 20:1, B pays 30:1 और सी पेज 40:1। इसका मीनिंग समझते हो? 30:1, 20:1, 40:1, इसका मीनिंग समझते हो? इसका मीनिंग ये है कि यदि आप जीतते हो तो 1 रुपए के आपको 20 रुपए मिल जाएंगे, यदि आप हारते हो तो आपको 1 रुपया देना पड़ेगा। बात समझ में आती है ना? यदि आप जीतते हो तो 1 रुपए के आपको it means 20 गुना मिल जाएंगे, जितना पैसा लगाया उसका 20 गुना, और यदि हार गए तो वो पैसे गए। ऐसा क्वेश्चन। अब यहां से देखो, यहां पर यदि आप थोड़ा सा ध्यान से समझें, उसने क्या किया कि हर एक टेबल पर कितने रुपए लगाए, 200-200 रुपए। लिखा है ना, a person puts a bet of 200 rupees on each table, इस पर भी 200, इस पर भी 200, इस पर भी 200। तो उसने कहा है each table and wins 2 of the tables, और लेकिन वो 3 में से 2 ही टेबल पर जीतता है। कोई भी 2 टेबल हो सकते हैं भैया, तो ए बी पर जीतेगा या बी सी पर या फिर सी ए पर जीतेगा, तो कोई भी 2 टेबल पर वो जीतेगा। तो उसने पूछा गया है कि what can be the difference between the maximum and minimum income, जो मैक्सिमम इनकम है और जो मिनिमम इनकम है उसका डिफरेंस आपसे पूछा है, मैक्सिमम और मिनिमम इनकम का डिफरेंस पूछा है। अब एक बात सुनो, 2 टेबल पर जीतना है तो मैक्सिमम इनकम कब हो सकती है? जब मिनिमम जो सबसे कम दे रहा है, भाई यहाँ पर 1 के 20 दे रहा है, यहाँ पर 1 के 30 है, 1 के 40 है, तो यदि मैं इसको हटा दूं, इस पर तो हम हार जाएं और इन दोनों पर जीत जाएं, तो मैक्सिमम इनकम हो सकती है, मैक्सिमम इनकम होगी। तो अब इस तरह के क्वेश्चन में करना क्या है, अब इसमें क्या करना है, देखो 200 रुपये इस पे लगाए, 200 इस पे लगाए, 200 इस पे लगाए, तो इसका मीनिंग यहां से जब इस पे 200 लगाएंगे तो 200 लगाया, एक का 30 मिल रहा है तो 200 का कितना 30 इंटू, क्योंकि पहले इन पर हम दोनों पर जीतेंगे और इस पर हारेंगे तो मैक्सिमम हमारी इनकम हो जाएगी। तो मैक्सिमम वाला केस ले रहा हूं पहले मैं, तो इस पर और इस पर जीतना और इस पर हारना, क्योंकि कम से कम जहां मिल रहे हैं उस पर यदि हमारे और जहां ज़्यादा मिल रहे हैं उन पर जीते तो भी तो मैक्सिमम इनकम हो सकती है। और दो टेबल पर जीतना है, एक पर हारना है। तो यहाँ पर 1 रुपये के 30 है, एक के 30 है, तो 200 के कितना 30 इंटू 200, ठीक है, क्योंकि 200 रुपये इस पर लगाए। इसी तरह यहाँ पर 40 इंटू कितना भी 200 इतना मिला, लेकिन इस पर हारे थे तो यहाँ पर हमारे 200 रुपये गए, ठीक है। तो टोटल कितना आया अभी 6000 यहाँ से आया, प्लस 4 दूनी 8, 8000 यहाँ से आया और माइनस 200, तो कितना भाई 8 और 6 14, तो 13,800। तो मैक्सिमम इनकम तो हो गई 13,800। अब मिनिमम देखो, मिनिमम इनकम कब होगी, जहां हमें सबसे ज्यादा मिलता है उस पर तो हम हार जाएं और बाकी दोनों पर जीत जाएं। ए और बी पर हम जीत गए और थर्ड वाली जहां पर हमें ज्यादा पैसा मिलता है, ज्यादा रेशो में पैसा मिलता है, वहां पर हम हार जाएं, तो वही होगा। तो मिनिमम कितनी हो जाएगी, तो यहां पर 1 रुपये के 20 है तो 200 के कितना 20 इंटू कितना 200 प्लस यहाँ पर 30 इंटू कितना भी 200, और इस पर हम हार गए तो माइनस 200, क्योंकि इस पर तो हमारे जो पैसे लगाए थे वो गए, ठीक है। अब यहाँ से देखिए भाई, यहाँ से हमारे पास कितना है 4000 ये आया प्लस 6000 ये आया और माइनस 200, तो इसका मीनिंग 9800। अब एक बात सुनो, पूछा क्या है इनका डिफरेंस, तो मैक्सिमम जो इनकम है वो 13,800 है और मिनिमम जो है 9800, तो डिफरेंस कितने का हुआ, डिफरेंस हुआ भाई 4000 का। तो डिफरेंस कितने का आएगा भाई 4000 का, वो डिफरेंस होगा, 4000 का डिफरेंस होगा, ठीक है। बात समझ में आती है, क्लियर? चलें आगे, चलें अगला देखो भाई, नेक्स्ट देखिए, इसकी वैल्यू बतानी है, इसकी वैल्यू बतानी है रूट ऑफ 21.16 प्लस 73.96 माइनस 39.69 और प्लस 1849, ऐसा कुछ है। हाँ, अब आप लोग ये बताइए भाई, इसको सॉल्व करना है, इसको सॉल्व करना है। अब कैसे सॉल्व करें जरा इसको समझिए।
देखो पॉइंट हटाया तो नीचे कितना आ जाएगा 100, पॉइंट हटाया तो किसका कितना आ गया भाई 100 आ गया, पॉइंट हटाया तो नीचे कितना आ गया भाई 100 आ गया। ये बात तो सभी को समझ में आ गई। अब इनका रूट करते हैं। अब जैसे इनका रूट निकालना है तो किसी इसका 2116 का स्क्वायर रूट, तो लास्ट की 2 डिजिट को अलग किया तो बचा कितना 21। किस नंबर का स्क्वायर 21 से कम होता है आपको पता है भाई, 4 चौक 16, 5 5 25, तो 4 को होता है, तो हमने 4 लिख दिया, ठीक है ना। अब लास्ट में 6 किस किस के आता है भाई, इसका मीनिंग 4 में आता है और 6 में, तो इसका मीनिंग या तो 44 होगा या 46 होगा। डिसीजन कैसे लेते थे, बहुत तरीके मैंने आपको बताए थे क्या कि भाई 50 से कंपैरिजन कर लिया, ये 4 कम है, और 50 से कंपैरिजन किया तो 6, ये सॉरी 6 कम है, ये 4 कम है। 6 का स्क्वायर 36, लेकिन यहाँ पर 4 का स्क्वायर 16, तो 16 लिख रहा है, तो इसका मीनिंग यहाँ पर ये 46 आ गया। और 100 का स्क्वायर रूट करेंगे तो 10, तो 10 से डिवाइड करेंगे तो 4.6 आ गया। प्लस यहाँ पर भी ऐसा ही कीजिए। अब देखो यहाँ पर यदि हम देखें तो लास्ट की 2 डिजिट 96 को हटाया तो 73, किस नंबर का स्क्वायर 73 से कम होता है भाई, 9 का 81 होता है, 8 का 64 होता है, तो 8 हमने लिख लिया। लास्ट में 6 है तो 4 में आएगा और 6 में आएगा, ये बात समझ में आती है। अब इनका कंपैरिजन हम किससे करेंगे, 100 से, तो 100 से कितना कम है, ये कम है भाई 16 और ये कम है कितना भाई 14, तो 14 का स्क्वायर कितना होता है भाई 196 होता है ना, 14 का 196, तो 96 दिख रहा है तो इसका मीनिंग ये 86 का हो गया। तो 86 और 100 का रूट कितना होता है 10, तो 8.6 आ गया, तो 8.6 आ गया। क्लियर है, प्लस माइनस। अब यहाँ पर फिर देखो लास्ट की 2 डिजिट हटाई तो बचा कितना भाई 39। किस नंबर का स्क्वायर 39 से कम होता है, 5 का स्क्वायर 25, 6 का 36, तो 6 मैंने लिखा। लास्ट में क्या है 9, तो किस के स्क्वायर में लास्ट में 9 आता है भाई, एक तो आता भाई किस में 3 में और दूसरा आता भी 7 में, तो इसका मीनिंग या तो 63 होगा या फिर 67 होगा। अब कंपैरिजन कर लेते हैं किससे, 50 से, क्योंकि 50 के आसपास है, तो ये 13 ज़्यादा है, ये कितना भाई 17 ज़्यादा है, और 13 का स्क्वायर कितना होता है 169, तो 69 दिख रहा है तो वो छोटे वाला 63 होगा, और 63 डिवाइडेड बाई कितना 10, तो 6.3 आ गया। प्लस अब यहाँ पर इसकी बात देखें तो 18.81849 है, तो लास्ट के 2 डिजिट को अलग किया, 18 किस नंबर का स्क्वायर 18 से कम होता भी 4 का 16 होता है, तो 4 ले लिया, और बचा कितना भी 9, किस किस में 9 आता है भी 3 के स्क्वायर में और 7 में आता है, तो 50 से कंपैरिजन करो, ये 7 कम है और ये 50 से कंपैरिजन किया तो ये 3 कम है, 7 का स्क्वायर कितना होता है भाई 49, तो लास्ट में 49 ये ठीक है भाई 43 आ गया। क्लियर। अब बस आपको इतना ही सॉल्व करना था। अब इसमें से देखो 4.6, प्लस इसमें से इसको माइनस करेंगे तो 2.3, तो यहाँ से कितना आया अभी, और प्लस 43, तो that is कितना भी 6.9, तो 643 प्लस 6.9, तो that is answer is 49.9। तो correct answer is 49.9 is the correct answer. Option number 3 is the correct answer. Option number 3 जो होगा उसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्या ये बात क्लियर है, सभी को समझ में आ गई? हाँ, चले आगे। भाई सेशन को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। हाँ क्लियर है ना भाई, सेशन को लाइक और शेयर भी कर दीजिए बेटा। अगला देखिए भैया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत ही शानदार, और ये वो क्वेश्चन है जिसमें बच्चों को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम रहेगी, होती है, और बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन को छोड़ के आते हैं या गलत करके आते हैं, ठीक है ना। ये हर जगह मेंस में भी आया हुआ है, एसएससी मेंस में भी आया हुआ क्वेश्चन है ये, और यूपीएसआई में भी आया हुआ क्वेश्चन है। देखो इसने कहा 3 क्लासेस हैं in Delhi public school A B and C, take exam of science, the average marks of class A, class A का जो एवरेज मार्क्स है 94 है, क्लास बी का 86 87 है और सी का है 96। और टेकिंग क्लास ए और बी, ए और बी को एक साथ लेते हैं तो कितना भी 91, और बी और सी को लेते हैं तो तब भी इनका भी कितना है 91 है। तो उसने पूछा है what are the average marks of all the 3 classes, तो तीनों क्लासेस के एवरेज मार्क्स कितने हैं ये आपको बताना, तीनों क्लासेस के एवरेज मार्क्स कितने हैं। अब अपने माइंड में एक बात सोचो, क्या कहीं एवरेज निकालने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, या टोटल निकालने के लिए एवरेज इनटू नंबर, क्या नंबर हमें पता है, नंबर ऑफ स्टूडेंट पता है, ए क्लास में कितने हैं, बी क्लास में कितने हैं या सी में, या उनका रेशो पता हो, कुछ भी नहीं पता। और यदि ऐसा नहीं पता है तो हमें पहली चीज रेशो, कम से कम रेशो तो हमें चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, रेशो निकाल लेते हैं कि ए क्लास में और बी में कितना है और सी में, ए बी और सी तीनों क्लासेस में जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है उनका रेशो निकाल लेते हैं। देखिए कैसे, ए और बी में यदि हम देखें तो ए में जो एवरेज है, ए क्लास में जो स्टूडेंट है उनका एवरेज है 94 और बी क्लास में जो है वो 87 और दोनों को मिलाकर है 91। तो इसमें से इसको माइनस किया तो 3, इसमें से इसको माइनस किया तो कितना भाई 4, 4:3 का रेशो आया। इसी तरह बी और सी में यदि हम देखें तो बी का कितना है भाई 87 और सी का कितना है 96 और दोनों का कंबाइन करके 91 है, तो इसमें से ये तो कितना भाई 5:2 कितना भाई 5:4 का रेशो आया। अब कंबाइंड रेशो हम यहां से फाइंड कर लेते हैं। कंबाइंड रेशो तो A is to B is to C, कैसे? ये 4:3 है और ये है 5:4, ऐसे ही है ना। B is to C है 5:4, A is to B है कितना 4:3। कंबाइन रेशो निकालें। देखो जैसे कभी भी कंबाइन करना हो तो पहले तो ऐसे लिख लिया जो भी दिया है, अब उसके बाद क्या करें, जैसे इसके पीछे वाला पार्ट खाली है ना, जैसे 3 के पीछे वाला पार्ट खाली है तो 3 से ही फिल कर दो, 5 से आगे वाला पार्ट खाली है तो 5 से फिल कर दो। तो अब प्रोडक्ट कैसे करनी है इनकी, ऐसे 5 4 ज़ा 5 चौक 20, 20, 5 3 ज़ा 15 और 4 3 ज़ा कितना भाई 12। ऐसा कुछ आगे भाई, बात समझ में आ गई, क्लियर है। अब देखो इसका मीनिंग नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है ए क्लास बी और सी में किस रेशो में 20:15:12 के रेशो में है, 20:15:12 की रेशो में है। क्लियर है। अब यहां से क्या करना है, यहां से अब थोड़ा सा दिमाग लगाओ। अब तो बस वैसे तो हमारा आंसर आ ही जाएगा। अब तो कैसे करना है भाई, देखो टोटल निकाल लो और टोटल को डिवाइडेड बाय जितने स्टूडेंट हैं उससे डिवाइड कर दो। अब एक बात बताइए, ए क्लास में जो स्टूडेंट हैं वो हम कितना है मानेंगे 20, लेकिन उनका एवरेज कितना है 94, तो 94 इंटू कितना भाई 20 प्लस बी क्लास में कितने हैं 87, एवरेज 87 है, लेकिन नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हम लेंगे भाई 15 प्लस भाई टोटल मार्क्स अपॉन में टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट। हाँ ठीक है। यहां से तीसरे में देखें, सी में देखें तो 96 एवरेज है और 96 एवरेज है और कितना भाई 12 है। नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं 12, क्योंकि यहां से टोटल आ गया, अपॉन में एवरेज निकालना है तो डिवाइडेड बाय कितना, कितने हो गए इन तीनों का सम, तो 20 और 15 20 और 15 कितना भाई 35, 35 और 12 कितना भाई 47। ठीक है, इससे इसको डिवाइड कर दीजिए। ठीक है, चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं, कितना आ जाता है भाई। मेरे पास स्पेस कम हो गया, आप लोग कैलकुलेशन करके बता देना मुझे। 1880 प्लस 15 छक्का 90, 15 सत्ते 105 और 10, 15 अट्ठे 120 और 10 130 प्लस 12 छः 72, 2 7, 12 निम्मा 108 और 7 115 और डिवाइडेड बाई कितना भी 47, डिवाइडेड बाई 47। इन सब को जोड़ो और डिवाइडेड बाई 47 करके बताओ फिर फटाफट कितना आ रहा है। किस किस को ऐड करना है अभी, 1880 प्लस 1305 प्लस 1152 इनका सम और डिवाइडेड बाई 47। जल्दी से बताओ भाई, आंसर बताओ यहां से इसका आंसर क्या आएगा। देखो मेन चीज क्या थी, जब एवरेज निकालना है तो टोटल सम भी निकालना होगा, और सम निकालने के बाद जितने स्टूडेंट है उससे डिवाइड करना, और सम निकालने के लिए हमें या तो नंबर ऑफ जो स्टूडेंट है ए बी और सी क्लास में उनका रेशो चाहिए या एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए। हमें एग्जैक्ट वैल्यू तो हम यहाँ पे पता नहीं है, तो रेशो हम ज़रूर निकाल सकते थे, तो वो पहले हमने रेशो ही फाइंड किया। क्लियर है, उस रेशो को ही हमने फाइंड किया। अब बताओ कितना आ रहा है भाई, 92.28 आ रहा है। और कोई बोलिए बोलिए बोलिए, अब आप बताइए फटाफट, इतने तो आप काम कर ही सकते हो। जल्दी से बताइए, हाँ जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए कैलकुलेशन करके। हाँ 92.28 नम्रता, ठीक है ठीक है भाई, ठीक है ठीक है, चलिए 92.28 कर दिया। ठीक है, समझ में आ गया, तरीका समझ में आया ना। मेन चीज़ है आपको इसका कंसेप्ट आना चाहिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये वाला क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। सेम क्वेश्चन, वैल्यू चेंज करता है, नाम बदल देता है। कई बार क्या होगा कि जैसे यहाँ ABC public school, कई बार वो सब्जेक्ट कर देगा, तो लेकिन हमें जब तक सही से उसका कंसेप्ट नहीं पता होगा तब तक हम इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे, और बहुत बच्चे इसको गलत ही करके आते हैं। क्लियर है, चलिए आगे देखिए, अगला आ जाएगी भाई। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, उसने ये कहा इन ए सिटी, एक शहर में भाई 20% लोग जो है of the total population like coffee, 50% like tea, 15% both tea and coffee. तो भाई यहाँ पर कॉफ़ी आ गई, भाई यहाँ पर टी आ गई, ये कॉफ़ी इधर टी, और यहाँ पर देखो दोनों को लाइक करने वाले कितने हैं भाई 15%। 15% ऐसे हैं जो दोनों को लाइक करते हैं। उसने कहा 20% ऐसे हैं जो 20% ऐसे हैं जो कॉफ़ी को लाइक करते हैं। तो कॉफ़ी लाइक करने वाले कितने हैं भाई, टोटल 20 है, 20 में से 15 ये आ गए तो 5% ये रहा, 5% ये रहा। क्लियर है। इसी तरह यहां से यदि दोनों को टी को लाइक करने वाले कितने हैं, चाय को लाइक करने वाले कितने हैं भाई 50, 50 में से 15 यहाँ आ चुके हैं तो बचे कितने भाई 35। 35% ऐसे हैं जो केवल टी को लाइक करते हैं, ओनली टी, केवल टी को लाइक करते हैं। तो यहां से यदि आप देखें तो टोटल चाहे वो एक को लाइक करें या दोनों को लाइक करें, तो ये तो पूछा ना वो कितने हैं। Find the percentage of population who like either tea और कॉफी और बोथ, ऐसा ही तो पूछा है। तो इन दोनों को, इन तीनों को हम ऐड कर दें, 35 और 15 कितना भाई, 35 और 15 50 हो गया, 50 और 5 55, तो 55% ऐसे लोग हैं जो या तो कॉफ़ी को लाइक करते हैं या टी को, या फिर दोनों को लाइक करते हैं। ठीक है, तो correct answer is 55% is the correct answer, 55% इसका बिल्कुल सही आंसर है।
इसका दूसरा तरीका भी देख लो। दूसरा तरीका ये है, ये बताओ भाई कॉफी को लाइक करने वाले कितने थे? 20%। चाय को लाइक करने वाले कितने थे? 50%, ठीक है ना। और उनमें से माइनस कर देंगे जो दोनों को लाइक करते हैं, दोनों को लाइक करने वाले 15%, ऐसा ही कुछ है, ये तो कहानी थी। अब यहां से देखो ये आया 70, 70 माइनस 15, तो तब भी आप कर सकते हैं कितना भी, यहां से कितना 55%। तो करेक्ट आंसर is 55%। तो दोनों ही तरीके से आप कर सकते थे, ठीक है। बहुत अच्छे भाई जिसने जवाब दिया। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। हाँ देखो कितना बढ़िया, सलमान लेंट 2000 टू शाहरुख। सलमान ने 2000 रुपये शाहरुख को दिए 2 साल के लिए और 3000 रुपये आमिर को दिए 3 साल के लिए at the same rate of simple interest and got a total of 390 rupees as interest. तो लेकिन उसे कितना भाई 390 रुपये इंटरेस्ट मिला। तो आपसे पूछा है what is the rate of interest per annum, तो पर एनम का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना था ये आपको बताना है। एक बात सुनो भाई, ध्यान से सुनना। क्या मान लो रेट ऑफ इंटरेस्ट था R%, तो 2 साल का कितना 2R%, किसका भाई 2000 का, 2R% of 2000। ये बात समझ में आए ना। मान लेते हैं एक साल जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो R% है, एक साल का R है तो 2 साल का 2R हो गया, 2R% of किसका 2000 प्लस 3000 रुपये वर 3 साल का, तो एक साल का R है तो 3 साल का 3R हुआ, तो 3000 का 3R% वो किसके बराबर हो गया, वो हमारे किसके 390 के। ये बात सभी को समझ में आ गई होगी, क्लियर है। अब इनको सॉल्व कर लो भाई, यहां से 4000 इंटू are by कितना 100 कर दूं भाई, 4 दूनी 8, सॉरी 2 दूनी 4, 4000 इंटू are upon में 100 प्लस यहाँ पर 3 3 9, 9000 into R by 100 equal to कितना 390। इनकी 2 जीरो से ये 2 जीरो, इसकी 2 जीरो से ये 2 जीरो, तो ऊपर कितना आ गया भाई 13 130 R equal to कितना भाई 390, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई भाई 3। तो इसका मीनिंग जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था वो 3% का था। तो correct answer is 3% is the correct answer, 3% इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, 3% इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्या ये बातें क्लियर हैं, सभी को समझ में आती हैं? चलें आगे, चलें और बढ़ते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला देखिए भैया, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। देखिए इसने क्या लिखा है, 234 अपॉन में 0.234 इक्वल टू 23.4 अपॉन में x। तो x की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। पॉइंट हटाया तो ऊपर कितना आ जाएगा भाई 1000, इस पॉइंट को हटाया तो नीचे कितना आ जाएगा 10, ठीक है ना, इससे ये कैंसिल हो गया, ठीक है। या फिर आप x की वैल्यू निकालनी है तो x equal to कितना आ जाएगा 234 अपॉन में कितना भी 10,000, यही आया ना, तो यहाँ से 0.0234 यही आएगा, और इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा अभी 1 है, तो correct answer is 1, option number 1 is a correct answer, ठीक है। ऑप्शन नंबर 1 जो होगा वो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये क्या कर दिया, क्या कर दिया, क्लियर है। तो ऑप्शन नंबर 1 जो होगा वो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो भाई ये था आज का हमारा सेशन जिसमें हमने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस किए। अच्छे क्वेश्चन थे सारे के सारे और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जिनके आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, ठीक है। तो भाई सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसकी जो मैं पीडीएफ है वो जो मेरा टेलीग्राम अकाउंट है vitul Sharma study iq, वहाँ पर मैं आपको अभी अवेलेबल करा दूंगा, तो आप वहाँ से प्रैक्टिस कर लेना। क्लियर है? तो अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।